अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, welcome to my channel novels point. आज मैं आपके लिए एक बहुत मज़ेदार novel लेकर आया हूँ। चले novel स्टार्ट करते हैं। novel Mohabbat Ek Samandar, राइटर बीना खान, मुकम्मल urdu novel। मैट्रिक क्लास का आज लास्ट प्रैक्टिकल देकर वो घर आई तो खामोश सी थी, खाना भी नहीं खाया। आते ही अपने रूम में चली गई। रात के खाने पे भी उसने बराए नाम ही खाया और उठ गई। मामा ने पूछा भी मगर वो तबीयत का बहाना करके अपने कमरे में आ गई। तबीयत में थोड़ा बोझलपन सा था। वो आके बेड पे बैठ गई। आज के वाक़े के बारे में सोचने लगी। आज स्कूल में इसके एक क्लास फेलो ने उसे प्रपोज किया था। वो कंफ्यूज हो गई थी कि क्या जवाब दे। वो फतरता बहुत शर्मीली सी थी, उसे कुछ न समझ आया और वो लड़का जो उसके जवाब के इंतज़ार में था उसे जवाब दिए बगैर घर आ गई। खैर कच्चा जहन था, कुछ दिनों तक वो डिस्टर्ब रही और फिर सब भूल गई। स्कूल भी ख़त्म हो गया था, अब वो फ्री थी। वो स्कूल से ही बहुत अच्छी फुटबॉल प्लेयर थी। कॉलेज में भी वो स्पोर्ट्स में अपना नुमाया किरदार अदा करती रही। वो फुटबॉल खेल के आई, पानी पी रही थी कि इसकी फ्रेंड्स चली आएँ। यार उनैज़ा देखो वो लड़का कितना डैशिंग है ना। हुमा की बात पे यशल और उनैज़ा ने भी मुड़ के देखा। सामने अली अपने दोस्त उनके साथ बैठा था। इन तीनों के देखने पर अली ने भी देखा। तौबा हुमा, किसी को तो छोड़ दो, हर आने जाने वाला तुम्हें हैंडसम लगता है, हर एक पे मर जाती हो। यशल चुड़ कर बोली तो उनैज़ा ने भी इसकी तायीद की। अफ अफ अफ, मर कौन रहा है, मैं तो जसट बोल रही हूँ और ये सिर्फ मैं ही नहीं कॉलेज की हर लड़की कहती है। वैसे ये बात तो हुमा ठीक कह रही है, हर लड़की फिदा है इस बंदे पर, पर ये किसी को घास भी नहीं डालता। कल भी वो जीनी वालों का ग्रुप कह रहा था ऐसा बंदा लाइफ में नहीं देखा, पता नहीं किसका नसीब होगा ये, उनैज़ा ने बताया। टॉपिक चेंज करो यार, क्या लेकर बैठ गए। यशल ने कहा ये बताओ सर करीम वाले नोटिस बने या नहीं। यशल ने बातों का रुख चेंज कर दी था। वो घर आई तो बेहद थकी हुई थी, खाना खाया और सो गई। शाम में उठ के लॉन में चली आई। चारों बहन भाई लड्डू खेल रहे थे और मुस्तफ़ी किसी बात पे नाराज़ हो रहा था। क्या हवा मेरे भैया को कौन तंग कर रहा है, वो उनके पास आके बोली। आप ही देखो ना, गज़ल मुझे बार बार हरा रही है गेम में, मैंने नहीं खेलनी, वो चुड़ के बोला। अरे मैं हूं ना, मैं अपने भाई के साथ खेलूंगी। रैली आप ही ओ ग्रेट, अब देखना मैं इस गज़ल को कैसे हराता हूँ, वो खुशी से बोला तो गज़ल चुड़ गई। हाँ भाई तो आप ही का है, मैं तो बहन नहीं हूँ ना उनकी। वो मुंह फैला के बैठ गई। एक दिन चली जाऊंगी ना तो याद करेंगी, वो हंस दी। कहाँ जाने लगी हो तुम, अभी तो बहुत छोटी हो। मैं बात नहीं कर रही आपसे। आ मेरी गड़िया तो नाराज़ हो गई मुझसे, वो इसके गले में बान्ही डाल के बोली। हाँ, वो नाराज़ी से बोली। अच्छा नेक्स्ट तुम्हारी हेल्प करवाऊंगी जान, देखो ना भाई छोटा है, मैं भी तो छोटी हूँ। अच्छा ओके, नेक्स्ट टाइम तुम अब खुश। पका? यस पका। मिस्टर एंड मिसेस वकार आफंदी के पांच बच्चे थे, चार बेटियां और एक बेटा। बड़ी बेटी यशल अभी मैट्रिक के पेपर दे रही थी, वो बहुत ज़्यादा लायक थी। दूसरी बेटी का नाम मशल, तीसरी का नाम अमल और चौथी का नाम गज़ल था और बेटे का नाम मुस्तफ़ी था। ज़िंदगी बहुत अच्छी बसर हो रही थी। दोनों माँ बाप ने अपने बच्चों को बड़े नाज से पाला था और अच्छी तालीम और तरबियत दे रहे थे।
दिन यूं ही तेज़ी से गुजरते गए। यशल का कॉलेज में एडमिशन हो गया था। वो एफएससी प्री मेडिकल कर रही थी। आज इत्तेफाक से सर एहसान की क्लास नहीं हुई थी। सब स्टूडेंट्स बैठे बातें कर रहे थे कि कोई इसके पास आकर रुका। यशल एक्सक्यूज़ मी, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। यशल डाइस के पास खड़ी अपनी फ्रेंड्स से नोटिस डिस्कस कर रही थी। अली के यूं कहने पे उसने पलट के देखा, ये तो वही लड़का था जिसने उसे मैट्रिक क्लास में प्रपोज किया था। जी कहिए। अली घुटने के बल नीचे बैठा और दाएं हाथ में पकड़ी रिंग उसकी तरफ बढ़ाई। पूरी क्लास एकदम मुतवज्जह हुई। Will you marry me Yashal? यशल का दिल बहुत जोर जोर से धड़क रहा था। इसने नज़र उठा के पूरी क्लास को देखा, सब उन दोनों को ही देख रहे थे और फिर अली को देखा जो इसकी मोहब्बत में डूबा इसकी एक हाँ का मुंतज़िर था। यशल, I love you so much. पता नहीं कब से मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, ये मैं खुद ही नहीं जानता। बस मुझे ये मालूम है कि तुम्हारी मोहब्बत में रगों में खून की तरह दौड़ रही है। मैं तुम्हें खोने से डरता हूँ और तुम्हें पाने की चाह रखता हूँ। प्लीज़ जवाब दो। वो बेसब्री से इसकी एक हाँ का मुंतज़िर था। यशल ने उसकी आंखों नूनगुन्ना में देखा जहां मोहब्बतों का समंदर मौजूद था और फिर इसने अपना हाथ बढ़ाया। यस I do, यशल ने एक ट्रांस की कैफियत में कहा और शर्मा के मुस्कुरा दी। पूरी क्लास खुशी से शोर मचाने लगी। यशल यूं मुस्कुराती हुई बहुत हसीन लग रही थी। इतने लोगों में वो बहुत ज़्यादा शर्मा रही थी। अली ने भी चाहत से उसका गुलाबी पड़ता चेहरा देखा और मुस्कुरा दिया और खड़ा हुआ और इसका हाथ जो वो पहले ही थामी हुए था इसमें रिंग पहना दी। Thank you ते thank you my princess, love you Ali मोहब्बत पाश नज़रों से उसे देखते हुए बोला। यशल मुस्कुरा दी। अली एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखता था। इसके बाबा की डेथ हो चुकी थी। वो चार भाई और तीन बहनें थीं। पहले उनका रे शफक, फिर अम्मार, फिर अनाबी, फिर अली और हैदर और लास्ट में फातिमा थी। बाबा की डेथ के बाद उनकी माँ ने उनकी देखभाल की, अच्छी से अच्छी तालीम और तरबियत दी। उन शफक और अम्मार की शादी हो चुकी थी और बाकी बहन बे भाई सब अच्छे तालीमी इदारों में पढ़ रहे थे। अली का एडमिशन भी बहुत अच्छे स्कूल में था। उनकी माँ ने उन लोगों के लिए बहुत कुछ किया था। अब इसकी बारी थी अपनी माँ के लिए कुछ करने की। वो बहुत हार्ड वर्किंग स्टूडेंट था। वहाँ इसकी मुलाकात यशल सी हुई। आहिस्ता आहिस्ता वो उसे पसंद करने लगा और ये पसंदीदगी मोहब्बत में कब बदली वो जान ही ना पाया और सब समझ आई तो बिना कुछ सोचे समझे इसके पास गया और उसे प्रपोज कर दी, लेकिन उसने कोई जवाब ना दिया और चली गई। शाम में सब चाय पी रहे थे कि अली तैयार हो के आया। ब्लैक कुर्ते में वो बहुत हैंडसम लग रहा था। सुनहरी रंगत दमक रही थी। सिर्फ यही नहीं, अली वैसे भी बहुत खूबरू था। छह फीट से निकलता कद, चौड़े शाने, ब्लैक आइस और ब्लैक सिल्की बाल जो माथे पे गिरते थे, वो मर्दाना वजाहत का शाहकार था। कहीं जा रहे हो? भाभी ने पूछा। जी भाभी, उसने मुख्तसरा कहा। अच्छा, बाहर जा ही रहे हो तो लेला को भी ले जाओ, घर में भी बोर हो रही है ये शहला भाभी ने फौरन अपनी बहन को आगे किया। आज नहीं भाभी, फिर कभी, अभी मुझे थोड़ा काम है, कहकर वो जाने लगा तो लेला बोली, ये क्या बात हुई, मेहमान से अजीज़ तुम्हें अपने काम लग रहे हैं, not fair. Please लैला कहा है ना मैं बिजी हूँ और वैसे भी सुबह तो तुम भाभी के साथ शॉपिंग पे गई थी, मैं फिर कभी ले चलूँगा बाहर, वरना अगर अभी जाना है तो तुम उमर भाई के साथ चली जाना। उसने अम्मी को अल्लाह हाफिज़ कहा और गेट उबूर किया।
ये वक़ार को तो देखो ज़रा कैसी ऐश से जी रहा है, ज़रा बहन भाई का ख्याल नहीं कि उनको भी कुछ दे दे। ये बोलने वाले वक़ार आफंदी के छोटे भाई अहमद आफंदी थे, जो वक़ार आफंदी के सामने भाई भाई करते ना थकते थे। तुम तो छोड़ो, छोटे हो, मैं तो बड़ी हूँ, तुम लोगों से मुझको भी आज तक कुछ नहीं दिया, हालांकि इतनी दौलत है उसके पास। खैर बाजी, ये तो ना कहीं आप पहले खुद बोलती हैं कि जब भी वक़ार भाई साहब आते हैं इतने तहाइफ लाते हैं और कैश अलग देते हैं। अनम ने कहा, तो इन तहाइफ और दो पैसों से मेरा किया होगा। पहले बड़े भाई साहब ने भी यही किया, इन्होंने भी अपनी कमाई दौलत में से हमें नून हुन्ना कुछ ना दिया और अब ये वक़ार, अल्लाह तो उन पे बहुत ही मेहरबान है। राबिया बोली, जो कि वक़ार आफंदी की बड़ी बहन थीं। ये तो सच कह रही हैं आप दोनों मियाँ बीवी ने उनकी हाँ में हाँ मिलाई। वैसे उनकी दौलत पे हमारा भा ये तो कुछ हक है ना, आखिर को सगे बहन भाई हैं उनके आप लोग। जरमीना भी बोली, हाँ ठीक कह रही हो, हमें कुछ तो करना ही पड़ेगा। हाशिम आफंदी भी बोले, पर किया? समी वक़ार आफंदी की दूसरी बहन बोली तो हाशिम आफंदी सोच में पड़ गए। रात गहरी हो रही थी लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर थी। लबा भी आप मुस्कुरा रहे थे। बार बार आज का वाकया इसके जहन में आ रहा था। कई बार सोने की कोशिश की मगर नाकाम रही। थक के वो उठ बैठी। ये मोहब्बत भी क्या शय है जिसके बारे में उसने कभी सोचा तक ना था, जिसके बारे में वो सिर्फ सुनती आई थी। आज उसे वो मोहब्बत हो गई थी उसी इंसान से जिस इंसान ने उसे मैट्रिक में प्रपोज किया था। फिर इसने उसे मैट्रिक में क्यों हाँ में जवाब नहीं दिया था? उसने अपने दिल से पूछा। शायद मैं उस वक्त ज़हनी तौर पे तैयार नहीं थी, खुद ही जवाब दिया। पर ज़हनी तौर पे तो मैं आज भी तैयार ना थी। फिर शायद ये इसकी मोहब्बत की शिद्दत और सच्चाई थी जो इसकी आंखों में दिख रही थी। हाँ, और इस बात पे इसका दिल भी ईमान ले आया। एक बहुत दिलफरेब मुस्कुराहट ने इसके लबों का अहाता किया। हाय, कैसी हो? दूसरे दिन वो कॉलेज आई तो बहुत कंफ्यूज थी। ये सोच सोच के बार बार घबरा रही थी कि वो क्लास में कैसे जाएगी और अगर अली इसके सामने आ गया तो इसका तो दम ही निकल जाना है। वो ये सोचते सोचते क्लास की तरफ जा रही थी कि अली चला आया। वो एकदम चौंकी और नज़र उठा के उसे देखा। वो उसे ही देख रहा था। होंठों पर बहुत प्यारी मुस्कुराहट थी। वो झिझकी। आप, हमें यकीन नहीं आ रहा। वो इसकी आंखों में देखकर बोला। नहीं, वो झिनपी और निगाहें झुका लें। तो बताओ कैसे यकीन दिलाऊं? वो शरारत से बोला तो वो बौखला गई। ऐसी बात नहीं है, मैं वो नहीं कह रही मैं। इसने कुछ कहना पर इसकी आंखों में नाचती शरारत को देख के जीन पर गई। क्लास का टाइम हो रहा है कहकर वो आगे बढ़ गई। वो हंस दिया। अरे रुको लड़की, मैं भी आ रहा हूँ। वो भी इसके पीछे हो लिया। ये उनका मामूल बन गया था। वो कॉलेज में सारा दिन साथ रहते थे। इससे बात किए बना उसे देखा बना अली का दिन नहीं गुजरता था। यशल के पास अभी सेल फोन नहीं था, सो उनकी ज़्यादातर बात कॉलेज में ही होती थी। फिर जब वो लोग इंटर में आए तब यशल ने अपना पर्सनल सेल फोन लिया। अब तो वो कॉलेज में ही नहीं बल्कि हर टाइम चीटिंग पे होते। दोनों को एक दूसरे की आदत सी हो गई थी।
हाय बहना, कैसी हो? वो लॉन में बैठी अपनी सोचों में गुम थी। होंठों पे बहुत दिलफरेब मुस्कान सजी हुई थी कि किसी ने इसके चेहरे के सामने चटकी बजाई, वो चौंकी। आप वो सीन अमने अरसलान भाई को देख के चौनकी। अरसलान इसके ताया के बेटे थे, इसके बचपन के दोस्त और भाई। इन्होंने कभी उसे बहनों से कम नहीं समझा था और न उसने कभी भाइयों से। ताया ताई की वफात हो गई थी इस्लाम। ये वो जब भी खुद को अकेला फील करते वक़ार आफंदी अपने चाचा के घर आ जाते। वक़ार आफंदी भी इन्हें बेटों से कम नहीं समझते थे। हमें कहाँ गुम हो, बड़ा मुस्कुराया जा रहा है वो भी अकेले अकेले। की बात है कजिन? कुछ भी नहीं भाई, बस ऐसे ही वो बौखलाई। अरे ऐसे कैसे कुछ नहीं, चलो बताओ। उनके बहुत कहने पे उसने सब कुछ इन्हें बता दिया। अरसलान भाई हंस, अच्छा तो ये बात है जी। तुमने चाचू चाची को बताया? जी बताया था मामा को। तो इन्होंने क्या कहा? कुछ नहीं, यू नो ना भाई, मामा मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मैं उनसे कुछ नहीं छुपाती, तो अली के बारे में भी सब बता दिया मैंने। वो मुझे कुछ नहीं बोली, बस मुझसे एक वादा लिया है। कैसा वादा? अलिफ नहू ने कहा कि बेटा उसने तुम्हें प्रपोज किया और तुमने एक्सेप्ट भी कर ली, बट अपने बाबा का यकीन और गुरूर कभी मत तोड़ना। इस यकीन और गुरूर को हमेशा अपने साथ लेकर चलना ताकि कभी भटको नहीं। यशल की मामा इस मामले में काफ़ी आज़ाद ख्याल थी, वो मोहब्बत के ख़िलाफ़ नहीं थी। गुड, ये तो फिर अच्छी बात है, तुम उनकी नसीहत पे हमेशा अमल करना, ओके? इन्होंने कहा तो उसने सर हिला दिया। आजकल अली बहुत ही खुश नज़र आ रहा था। सुबह जल्दी जल्द ये नाश्ता करके कॉलेज चला जाता, आता तो बजाय थकन होने के मुस्कुरा रहा होता या कुछ ना कुछ गुनगुना रहा होता था। सारा दिन अपने सेल फोन पे लगा होता और शाम में बाहर निकल जाता। शहला भाभी को अली की हरकतें कुछ मशकूक सी लग रही थीं। वो जब भी अली को लैला को बाहर ले जाने का कहती वो साफ इनकार कर देता। आज भी ऐसा ही हुआ था तो वो जी जान से जल के रह गईं। देख रही हो तुम अली को, उसके रंग ढंग देखी हैं तुमने? भाभी गुस्से से लैला के रूम में आए। वो जो नील पेंट लगा रही थी चौंक के इन्हें देखा। क्या हो गया है आपी इसकी ये बेपरवाही शहला को बहुत खली। तन बैठ के ये नील पेंट लगाओ और अगर अली हाथ से निकल गया ना तो मुझे मत कहना। इस ने नील पेंट की शीशी बंद की और उनकी तरफ मुतवज्जह हुई। क्या हुआ है बताएं तो? अली की हरकतों पे ज़रा नज़र रखो, मुझे इसकी हरकतें कुछ मशकूक सी लग रही हैं। मतलब मतलब ये कि कहीं किसी लड़की के चक्कर में तो नहीं पड़ गया वो। अगर ऐसा हुआ ना तो इस घर में बहू बनने के जो ख्वाब देख रही हो ना उसे ख्वाब समझ के भूल जाना। तो इसमें परेशानी वाली की बात है। उसके इस तरह कहने पे शहला का दिमाग घूम गया। तुम इस बात को इतना हल्का ले रही हो? हाँ ले रही हूँ। यू नो ना आप ही लड़कों को तो ऐसी उम्र में मोहब्बत हो ही जाती है, इसमें परेशानी वाली क्या बात है? इसमें परेशानी की ही बात है। तुम्हें मालूम है ना अली रिश्तों के मामले में कितना टची है। अलिफ वर जो मर्द रिश्तों के मामले में इतने टची और हस्सास हूँ ना वो दिल लगाने के लिए मोहब्बत नहीं करते और ना हर एक से करते हैं। ओह कमान आपी, ये जस्ट कहने की बातें हैं और फ़र्ज़ कर लें अगर उसे मोहब्बत हो भी गई है किसी से तो अली को ऐसी सौकालट मोहब्बत तो कुछ साल पहले भी हुई थी ना, किया हुआ इसका। इसने आंटी को इस लड़की के बारे में बताया था और फिर उसे जाके प्रपोज भी किया था, पर इसने कोई जवाब नहीं दिया था, भूल गया ना इस मोहब्बत को भी अली। तो अगर उसे मोहब्बत अब दोबारा भी हो गई है तो बेफिक्र ये भी वो भूल जाएगा। शहला भाभी सोच में पड़ गई, बात तो वो ठीक कह रही थी, मैट्रिक में ऐसा वाकया हुआ तो था। वो एकदम मुतमईन हो गई। सो बहना टेंशन मत लो, अली सिर्फ मेरा है। हाँ ठीक है, बट प्लीज़ लैला अली पे ध्यान दिया करो, इसके आसपास रहा करो। ओके उसने कहा और दोबारा नील पेनट लेके बैठ गई। आज संडे था, वो गाफ हरी नींद में थी कि उसका सील फोन बजा। उसने मंदी मंदी आंखों से स्क्रीन को देखा और मुस्कुराई। हाय स्वीटी, गुड मॉर्निंग। अली की खुशगवार आवाज़ इसके कानों में गूंजी। गुड मॉर्निंग, सो रही हो क्या? अली ने पूछा। हम मम सो रही थी पर आपने जगा दिया। ओहो मेरी स्वीटी सो जाओ, अब ऐसी भी बात नहीं है। फिर कैसी बात है? इसने शरारत से पूछा। कोई बात नहीं है, वो मुस्कुराई। कोई बात नहीं है, चलो फिर मैं फ़ोन रखता हूँ। अली, वो चीखी। अली हंस दिया। खुद ही तो कह रही हो कि कोई बात नहीं है, मैंने ऐसे थोड़ी कहा है। फिर कैसे कहा है? इसने फिर पूछा। अफ अफ अफ, अली कितने सवाल करते हो आप, उसने चुड़ के कहा तो अली हंसने लगा। ओह माय इनोसेंट गर्ल, तुमसे बात करने का दिल चाह रहा है। आप बात कर तो रहे हैं, ऐसे नहीं ना तुम्हें देखना है। अभी? इसने पूछा। हाँ ना, अगर पर्सनल है तो, वरना नहीं। अभी कैसे? अच्छा ऐसा करो बालकनी पे आओ। क्यों? बस आओ ना। वो बालकनी पे आई तो बाहर अली को देखा, वो उसी को देख रहा था। वो मुस्कुराई। आप यहाँ उस वक्त? हम मम तुम्हें देखने को दिल चाह रहा था। वो मुस्कुराई। एक गुरूर सा हुआ उसे किया कोई सच में इससे इतनी मोहब्बत करता है कि इसे एक नज़र देखने के लिए यहाँ चला आया। अली, हाँ कहो अली की जान। वो इसके यूं कहने पे जी नबी। वो अली मैंने मामा को आपके बारे में बता दिया है, वो बालकनी में खड़ी इससे बात कर रही थी। अली कुछ देर को खामोश हुआ, फिर बोला, इन्होंने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं ना? नहीं अली, इन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा। पता है अली, मेरी माम बहुत नाइस है, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मैं उनसे कुछ भी नहीं छुपाती। मैं उनको आपके बारे में बताया तो इन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा। हाँ इन्होंने मुझे समझाया। बहुत अच्छी बात है यशल, मुझे नाज है तुम पर। वो मुस्कुरा दी। वक़ार आफंदी की तबीयत ठीक नहीं है, अभी मैंने भाभी को फ़ोन किया तो इन्होंने बता या मुझे। राबिया ने हाशिम आफंदी को फ़ोन करके इत्तला दी तो वो मुंह बना के बोले, अब इन्हें पूछने जाना पड़ेगा, मेरा दिल नहीं हो रहा वहां जाने का। वहां फजूल के चुंचले, होश से काम लो हाशिम, हमारा कौन सा दिल हो रहा है अलिफ से पूछने का, पर उसके सामने हमने अपना इमेज अच्छा रखना है, बगाड़नी नहीं है। इससे समझ आई। हाथ तो हमारे फिर भी कुछ नहीं आना है तो फ़ायदा बहुत घना है। वो वक़ार वो तो है। राबिया ने भी सर हिलाया। वहां जाके इस की झूठी मोहब्बतें देखना मुझे बिल्कुल मंजूर नहीं है। इतनी ही मोहब्बत है तो अपनी दौलत में से कुछ हिस्सा ही दे दे अपने बहन भाइयों को, पर ना जीना दौलत में कमी नहीं आ जाएगी।
आए हाय, तो हमने जाके कौन सी इसको सच्ची मोहब्बत दिखानी है, दिखावा ही करना है हमने भी। आप अहमद को कह दें वो चला जाएगा आप लोगों के साथ पर मैं। बस करो हाशिम, मैंने अहमद से बात कर ली है, वो भी जा रहा है और तुम भी जा रहे हो। ज़रमीना को भी कह दो कि कल तैयारी कर ले। ठीक है, इन्होंने ना चाहते हुए भी हामी भर ली। शाम में वो सब लोग वक़ार आफंदी के घर मौजूद थे। किया भाई साहब, आप अपनी तबीयत का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते, कुछ दिन की छुट्टियां कर लीं ऑफिस से। वो हाशिम जो कल आने पे राज़ी नहीं हो रहे थे, आज उनके लहजे में शरीनी घली हुई थी। हाँ भाई, कमज़ोर भी हो गए हैं आप, समी बोली। वक़ार आफंदी हंसे। अरे टेंशन मत लो तुम सब, बस तुम लोगों को देख लिया मैं ठीक हो गया, वो खुशदिली से बोले। ये तो आपकी मोहब्बत है भाई साहब, अनम बोली। और भाभी आप लोग सुनाएं कैसे हैं आप सब, अनम ने अतिया से पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह अनम, हम ठीक हैं, तुम लोग सुनाओ, बड़े दिनों बाद चक्कर लगा है। अरे भाभी मिस्र वफियात ही इतनी हो गई है ज़िंदगी की कि वक्त निकालना मुश्किल है, अनम की जगह ज़रमीना ने जवाब दिया। हाँ ये तो ठीक कह रही हो ज़रमीना, तुम लोगों ने नाहक ज़हमत की, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ और तुम लोगों के आने से तो और बेहतर महसूस कर रहा हूँ। वक़ार आफंदी बेहद खुश थे। अरे ज़हमत कैसी भाई हो तुम हमारे, तुम्हें नहीं पूछेंगे तो और किसको पूछेंगे, वरना आजकल के रिश्तों का तो खून ही खुश्क हो गया है, राबिया मुस्कुराएं। ये तो ठीक कह रही हो तुम, वक़ार बोले। अब आप लोग आ ही रहे थे तो बच्चों को भी ले आते, वैसे भी काफ़ी दिनों बाद आए हैं आप लोग, अतिया मुस्कुराएं। अरे बच्चे तो अपनी मर्जी के मालिक हैं, हम क्या कह सकते हैं भाभी, आप तो जानती ही हैं आजकल के बच्चों को। ये तो सही कह रही हो अनम, बच्चों का अपना टफ शेड्यूल है। जी भाभी। फिर वक़ार आफंदी और अतिया ने इन्हें रात को खाने पे ज़बरदस्ती रोक लिया था और जाते वक्त अहमद आफंदी ने अपने बिजनेस का झूठा बहाना बनाकर उन से पाँच लाख ले लिए थे। जाते वक्त वक़ार आफंदी ने सबको तहाइफ देकर रुखसत किया। शाम में वो लोग एक पार्क में मौजूद थे। हल्की फुल्की बातों के दौरान अली ने उसे अपने घर के बारे में बताया। यशल बहुत दिलचस्पी से उसे सुन रही थी कि अली एकदम उठा, वो चौंकी। आओ चलें। कि हाँ, मुझ पे भरोसा है, अली ने इसका हाथ थाम के पूछा। हद से ज़्यादा, वो दिल से बोली। तो चलोगी? हाँ, वो अली का हाथ थामी इसके साथ चल दी। कुछ देर बाद वो एक घर में दाखिल हुई। अली ये किसका घर है, हम कहाँ आए हैं, उसने अली से पूछा। वो मुस्कुराया और फिर इसने अपनी अम्मी बहनों को आवाज़ दी और उसे साथ लिए अंदर आया। यानी अली उसे अपने घर लाया है, उसने दाल लाम में सोचा। वो कंफ्यूज हो गई, इसकी अम्मी और बहनें आ गई थीं। अम्मी देखें कौन आया है। अली ने अपनी अम्मी और बहनों जो देखा जो हैरानी से उसे एक लड़की के साथ खड़ा देख रही थीं। अम्मी मैंने यशल के बारे में आ पे को बताया था ना, अली ने कहा तो वो मुस्कुराए। इधर आओ बेटी, वो कंफ्यूज सी आगे बढ़ी। अम्मी ने इसका हाथ थामा और उसे बिठाया और खुद भी बैठ गईं। अली ने बताया था तुम्हारे बारे में, पर तुम तो मेरी तवक्को से ज़्यादा प्यारी हो, वो प्यार से बोली।
भाई ये कौन है? फातिमा अली के कान में बोली। तुम्हारी भाभी, अली मुस्कुरा के बोला। रैली वाओ, वो खुश हो गई और इससे खुश गपपीवा में लग गई। शहला भाभी और लैला से ये सब हजम भी नहीं हो रहा था, वो गुस्से से अंदर चली गईं। कुछ ही देर बाद यशल उनसे फ्री होकर बात करने लगी थी और अली की बहनों और भाई हैदर से इसकी अच्छी दोस्ती हो गई थी। देखा, कहा था ना मैंने तुमसे कि अली के अंदाज बदले है। वह हैं, देख लिया तुमने अब भक्तु। शहला बहुत गुस्से में थी। कहा था मैंने कि वो कोई चंद ज़रूर चढ़ाएगा, पर तुमने एक नहीं मानी मेरी, देख लिया नतीजा। आज वो इस लड़की को घर वालों से मलवा के भी ले गया, अब तुम्हारे पास कुछ नहीं बचा सिवाय हाथ मिलने के। अब चुप क्यों हो, बोलो भी, शहला ने गुस्से में इससे कहा। क्या कहूँ मैं आप ही, ये अली तो बहुत शातिर निकला है, मुजाल है जो ज़रा सी भनक भी पड़ने दी हो, पर मैं भी लैला हूँ, इतनी आसानी से तो अली से दस्तबरदार नहीं हूँगी। वो उठ के खड़ी हुई। अब क्या करोगी तुम? अभी सोचा नहीं है कि मुझे क्या करना है, पर देखना आप ही अली सिर्फ और सिर्फ मेरा होगा। लोग कुछ सोचा है नहीं और बोल ऐसे रही हो जैसे सब हमारे हाथ में है। हमने कुछ भी नहीं खोया है आप ही, मैंने कहा है ना अली सिर्फ मेरा है, तो बस आप मुतमईन रहीं, लैला ने कहा तो वो खामोश हो गईं। वो घर आई तो बेहद खुश थी। घर में कोई था नहीं, बाबा ऑफिस, माम अलिफ भी बाहर गई हुई थी और बहन भाई ट्यूशन गए थे। वो सीधा अपने कमरे में आई, चेंज करके बैठी ही थी कि अली की कॉल आ गई। हाय कैसी हो, इसने पूछा तो यशल मुस्कुराई। अभी थोड़ी देर पहले देखा तो था कि कैसी हूँ। हाँ देखा तो था, पर अब बताओ अब कैसी हो? अब बिल्कुल ठीक, बहुत खुश, बहुत बहुत बहुत। अली आपके घर वाले बहुत अच्छे हैं, वो खुशी से बोली। अरे सच में, मुझे पता होता कि तुम इतनी खुश होगी तो अपने घर से जाने है ये नहीं देता मैं तुम्हें, वो शोखी से बोला तो वो जिनबी। अब ऐसी भी बात नहीं है। तो फिर कैसी बात है? इसने उल्टा सवाल किया। अफफ अली अली हंसा। जी अली की जान, अली प्यार से बोला। तौबा है, वो बोली तो हंसता चला गया। अली मेरा आपके घर अचानक आना, आई मैन के आपकी अम्मी को तो बुरा लगना चाहिए था ना कि किसी लड़की को आप ऐसे मुंह उठा के घर ले आए। पहली बात तुम किसी नहीं मेरी यशल हो, दूसरी बात कि वो मेरा घर ही नहीं तुम्हारा घर भी है, और तीसरी और आखिरी बात कि जैसे तुम्हारी माँ तुम्हारी दोस्त है वैसे ही मेरी माँ मेरी दोस्त है, और मैंने तुम्हारा अभी थोड़ी अम्मी को बताया है, अम्मी को तो तुम्हारा पिछले दो सालों से पता है, जब मैंने पहली बार तुमको प्रपोज किया था उसी शाम में अम्मी को तुम्हारा बता दिया था और आज तुम्हें मलवाने ले गया। यशल के दिल में अली की मोहब्बत और बढ़ गई थी। कोई उसे इतना चाहता है ये एहसास ही इसके लिए बहुत खुशकिन था। थैंक यू अली। किस लिए? इतना मान और इतनी मोहब्बत देने के लिए। और हूँ थैंक यू तो मुझे तुम्हारा करना चाहिए मेरी ज़िंदगी में आने के लिए, अली ने जज़ब से कहा। वक़ार भाई तो बिल्कुल ठीक थे, आप फालतू हम सब वहाँ लेकर गई। हाशिम तो जब से आए थे तपे हुए थे।
अरे रिश्ते निभाने के भी कुछ तकाजे होते हैं कि नहीं? अगर तुम ना जाते तो फिर बात बनती, राबिया ने समझाने वाले अंदाज में कहा। बनने देती बात, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नाहक जहमत हुई आपको भी और हमें भी। ज़रमीना तुम ही समझाओ उसे। राबिया का रुख अब ज़रमीना की तरफ था। मैं क्या समझाओ आपा, हाशिम बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हम फजूल वहाँ गए। अतिया भाभी ने तो एक दो बार तनज़ भी कर दी। हम जीम वो सारे उठ के चले गए थे। ज़रमीना ने भी मुंह बनाया और शौहर की तायीद की। ये तो भाभी बिल्कुल ठीक कह रही हैं, कब से खामोश बैठी। अनम ने भी मदाखलत की। अतिया भाभी कैसे कह रही थीं, क्या ही रहे थे तो बच्चों को भी ले आते। जब पैसा आ जाता है ना तो बंदा ऐसे ही सबको हकीर समझने लगता है। अहमद बोले। तुम तो बोलो ही मत अहमद मियाँ, जब भी जाते हो मुजाल है जो खाली हाथ आ जाओ, हमेशा कोई तगड़ी रकम लेके ही आते हो। राबिया बोली। वैसे आपा भाई ने हमें भी तो बहुत से तोहफे दिए हैं। समी ने तहाइफ की तरफ इशारा की। हम क्या करें इन तोहफों का, ये सब चीज़ें तो हम भी ले लें, फ़कीर समझा हुआ है हमें तो। राबिया ने नखूद से कहा। अरे छोड़ी आपा, तहफ़े तो कीमती ही हैं सारे, ज़रमीना बोली और एक एक चीज़ निकाल के देखने लगी। राबिया ने किनखियों से देखा, वाकया तोहफे कीमती थे। अरे हट, मेरे भाई ने इतने प्यार से दिए हैं, मैं भी तो देखो। वो भी उन चीज़ों को दी खने लगी तो ज़रमीना, समी और अनम एक दूसरे को देख के मानी खिजी से हंस दें। वाकई लालच बड़ी बल्ला है। सेकंड ईयर भी हो चुका था। अली ने एम बैचलर ऑफ आर्ट्स के लिए लाहौर की यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया था और यशल ने कराची में ही एक यूनी में एडमिशन ले लिया था। इसका इरादा ला का था, हालांकि इसने एफएससी मेडिकल की थी। अली का भी लाहौर की यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो गया था। उसने यशल को ये बात बताई तो वो बहुत अफसुर्दा हो गई थी। जाने से एक दिन पहले अली ने उसे डिनर पे चलने को कहा, वो मान गई। अली मैं भी चलूं। अली तैयार हो के निकल ही रहा था कि लैला पीछे पीछे आ गई। लैला मैं यशल के साथ डिनर पे जा रहा हूँ, सो तुम्हारा जा ना बनता नहीं है, अली ने कहा तो लैला जी जान से जल गई। अली वैसे भी कल तो तुम चले जाओगे, ये टाइम तुम हमारे साथ ही स्पेंड कर लो, आवाज़ में मिठास पैदा की। लैला इतने दिन तुम सबके साथ ही था मैं, बल्कि आज का सारा दिन चलता हूँ, यशल वेट कर रही होगी, कहकर वो चला गया। लैला पाँव पटक के रह गई और शहला के पास चली आई जो कपड़े तह कर रही थी। समझता किया है अली खुद को, मैं भी देखती हूँ ये मोहब्बत कितने दिन चलती है, वो गुस्से में बुड़बड़ा रही थी। क्या हो गया है अब, शहला ने पूछा। वो अली खुद को समझता क्या है, आपको पता है आज अली इस यशल को डिनर पे लेकर गया है। इस यशल की हिम्मत कैसे हुई मेरे अली को मुझसे छीनने की, वो जोर जोर से चलाने लग। ये शहला ने कमरे का दरवाज़ा जल्दी से बंद किया ताकि इसकी आवाज़ बाहर ना जाने पाए। आहिस्ता बोलो लैला, घर में अगर किसी को पता चल गया ना कि मैंने यहाँ तुम्हें क्यों बुलाया है तो सब मेरा जीना हराम कर देंगे। और अब तुम इस यशल को क्यों बलीम कर रही हो, हालांकि ये मौका तुमने खुद अली को दिया है। कितना कहा था कि इसके साथ रहा करो, पर नहीं।
तो मुझे क्या पता था इतना मासूम नज़र आने वाला अली इतना चालाक होगा, मेरे लिए तो कभी टाइम निकाला नहीं और उस यशल को डिनर पे ले जाया जा रहा है, वो तो पागल ही हो गई थी। तो कुछ करो ना तुम, हाथ पे हाथ रख के बैठने और कुड़ने का क्या फ़ायदा। इस यशल नाम का कांटा जो तुम्हारे रास्ते में आया है उसे हटाने का कोई रास्ता सोचो, शहला ने कहा। हम सही कह रही हैं आप आप ही, अब तो जल्द से जल्द कुछ करना ही होगा, लैला ने कहा। एकदम सी सब बहुत खूबसूरत सा हो गया था। अली की हमराही में वो बहुत खुश रहने लगी थी। आज वो अली के साथ डिनर पे आई थी। उसने अपनी आंखों से मिलता जलता ग्रीन कलर का ड्रेस ज़ेब तन की थी, सुर्ख वाव सफ़ेद रंगत जो कि मेकअप से पाक थी। होंठों पे नेचुरल पिंक कलर का लिप ग्लोस लगाया हुआ था और लंबे सिल्की बालों को एक काफ नदे पे डाला हुआ था। खूबसूरत हाथों में नाजुक सा ब्रेसलेट और कानों के टापस ने उसकी शख्सियत को चार चांद लगा दिए थे। अली ब्लैक थ्री पीस में बहुत हैंडसम लग रहा था। अली अपने घर के बारे में उसे पहले ही सब बता चुका था। वो ये रिश्ता सच्चाई से निभाना चाहता था जो झूठ से पाक हो और यशल को भी कोई एतराज़ ना था। अली ने ऑर्डर दिया और फिर यशल से बोला, मस करोगी मुझे? यशल के खाना खाते हाथ रुके नहीं। यशल उदास हो अपर लहजे में बशाशत लाते हुए गोया हुई, सोच लो हम पहले की तरह मिल नहीं सकेंगे। अली ने कहा। कोई बात नहीं, वो दिल पे जबर करके मुस्कुरा के बोली। अली इसकी दिली कैफियत समझ रहा था। तुम मुझे रोज़ देख भी नहीं पाओगी, वो फिर बोला। कोई बात नहीं, आवाज़ भराने लगी। सोच लो बात भी नहीं हो सकेगी। अली के यूं कहने पर कब से झटकी नजरें उठी। क्यों? अब को सवाल किया गया। भाई मैं बिजी हो जाऊंगा तो तुम्हें टाइम कैसे दूंगा? अली ने मुस्कुराहट दबाई। यानी भूल जाओगे मुझे? यशल ने भराई आवाज़ में कहा। आंखें जैसे जलने लगी थीं और दो आंसू टूट के गिर पड़े। अली एकदम परेशान हुआ। यशल उठ के वहां से चली गई, गोया नाराज़गी का भरपूर अंदाज। जाके बालकनी में खड़ी हो गई। अली भी वहीं चला आया। अरे मेरी जान तो नाराज़ हो गई। अली ने इसका हाथ थामा। जय आप मुझे बात नहीं करनी। यशल ने हाथ झटका। मुझे तो आप भूल जाएंगे ना जाके, तो फिर यहाँ क्यों आए हैं? शिकवा लबों से निकला। अली ने इसका हाथ थामा और इसका चेहरा अपने सामने किया। कोई अपनी ज़िंदगी से भी गाफिल हो सकता है। अली के यूं कहने पे नज़र उठा के उसे देखा। तुम्हें पता है तुम मेरी जान हो, हर सांस में तुम बसती हो, तो तुमने सोच कैसे लिया कि मैं तुम्हें भूल जाऊंगा? तुम मेरे लिए उन कीमती शय में से हो जिसको अगर वीरान जगह पे रखो तो वो भी आबाद हो जाए, जिसे अंधेरे में रखो तो वो जगह रोशन हो जाए। जैसे मी रा दिल। पता है ये तुम्हारी रोशनी से मुनव्वर है क्योंकि तुम यहाँ रहती हो। अली ने अपने दिल की तरफ इशारा किया। यशल उसे सुन रही थी। इसकी बात के इख्तिताम पे उसने इससे पूछा, तो फिर ये क्यों कहा कि भूल जाओगे? वो तो तमा यह तंग करने को कहा था, पर तुम तो रोने लगी और हंसा। अगर तुम्हें भूल जाऊंगा तो मेरा दिल वीरान नहीं हो जाएगा, इसने यशल से कहा। यशल दिल से मुस्कुराई। अच्छा अब चलो, डिनर नहीं करोगी? अली ने उसे याद दिलाया तो वो इसके साथ चलने लगी।
बात करोगे ना रोज़? यशल ने बैठते हुए पूछा। हाँ बाबा रोज़, अली मुस्कुराया। सुबह मेरी बालकनी पे कौन आएगा? यशल ने फिर पूछा। तुम्हारी आदतें बहुत ख़राब हो गई हैं, अली ने कहा। कि किसने हैं? यशल ने भी उतरा के कहा। आफकोरस माबदौलत ने, अली ने झुक के सीने पे हाथ रख के मुअद्दब हो के कहा तो यशल हंस दी और फिर वो चला गया। यशल बहुत उदास रहने लगी थी। यूनी में भी इसकी कमी फील होती थी, हालांकि वो रोज़ फ़ोन पे घंटों बातें करते थे। वो इस मीलों के फासले पे था। यशल को यही बात सबसे ज़्यादा अफसुर्दा करती थी। अभी भी वो अली को ही सोच रही थी कि इसकी कॉल आ गई। हाय कैसी हो? ठीक, इसने मुख्तसर सा जवाब दिया। ये क्या बात हुई, सही से बताओ, अली ने फिर पूछा। आप कब आओगे? इसने उल्टा सवाल कर दी। अरे अभी तो मुझे यहाँ आए तीन दिन हुए हैं और तुम आने की बातें कर रही हो, तो तीन दिन कम हैं, वो उदासी से बोली। ओहो यान, ये मोहतरमा मुझे मिस कर रही हैं, अली बड़े दिल से मुस्कुराया। यशल जी नबी, मैंने ऐसा कब कहा? क्यों ऐसा नहीं है कि आप मुझे मिस नहीं कर रही? अली ने पूछा। जी नहीं नहीं, ठीक है मैं फिर फ़ोन बंद करता हूँ, वो मसनूई नाराज़ी से बोला तो यशल गड़बड़ाई। मैंने ऐसा कब कहा? अफफ लड़की कभी कुछ कह ही दिया करो। कर रही हूँ ना मिस, क्या है वो इसके नाराज़ी के डर से फ़ौरन बोली। अली ने कहकहा लगाया। यशल जी नबी कब आएंगे? वो अपनी जीन को मटाने को बोली। अभी तो फ़िलहाल नहीं आ सकता, वो फिर उदास हुई और खामोश हो गई। यशल यार प्लीज़ उदास मत हो, देखो यशल की आंखें नम होने लगीं। यशल प्लीज़, अली भी एकदम अफसुर्दा हो गया। यशल रोना शुरू हो चुकी थी। यशल प्लीज़ तुम रोती हो ना तो ऐसा लगता है मेरी दुनिया वीरान हो गई है, ऐसा लगता है सारी दुनिया उदास हो गई है। यशल प्लीज़ चुप हो जाओ, मेरा दिल बंद हो जाएगा वरना। यशल के रोने को एकदम ब्रेक लगा। अल्लाह ना करे अली ऐसा मत कहीं, तो फिर चुप हो जाओ जल्दी से। यशल ने जल्दी से अपने आंसू पूछे। अच्छा ना नहीं रोती पर प्लीज़ आइंदा मत बोलना ऐसा, उसने भारी आवाज़ में कहा। ओके बाबा अब नहीं कहता बस। अच्छा ये बताओ स्टडी कैसी जा रही है? अली ने इसका ध्यान बटाने को कहा तो यशल उसे बताने लगी। बिजनेस में बड़ा लॉस हो रहा है, मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है, सोच रहा हूँ वकार भाई से मांग लूँ। हाशिम बोले तो ज़रमीना मुंह बना के बोली, आपको तो उनके घर जाना पसंद नहीं है फिर अब अपने काम के लिए तो बंदा चला ही जाता है, और वैसे भी अहमद भी तो कितने ले लेता है उनसे पैसे, इन्होंने कुछ नहीं कहा कभी, अब के बार में ले लूँगा। ये तो ठीक कह रहे हैं अहमद, वाओ जब जाता है रकम लेके ही आता है, इस बार भी पाँच लाख लेके आया है वकार भाई से। हम हम चलो कल चलेंगे। हाँ ठीक है, ज़रमीना ने कहा। यशल सो के उठी और फ्रेश हो के बाहर आई। लाउंज से बातों की आवाज़ आ रही थी। कौन आया है? मैं जाके देखती हूँ, वो खुद से बोली और लाउंज में चली आई। लाउंज में आके इसे खुशगवार हैरत हुई क्योंकि लाउंज में इसके मामा मामी आए हुए थे। What a pleasant surprise, कब आए आप लोग? वो खुशी से बोली। जब तुम सो रही थी तब मामी ने उसे प्यार से गले लगाया। मामा मुझे उठाया क्यों नहीं और ना बताया कि आप लोग आ रहे हैं?
वो मामा से बोली, अरे बेटा हमने तो किसी को भी नहीं बताया था, सोचा आप सबको सरप्राइज दिया जाए। मामा प्यार से बोले, बहुत अच्छा सरप्राइज है, वो खुशी से बोली। और तुम्हें उठाया इसलिए नहीं क्योंकि भाभी ने मना कर दी था कि तुम यूनी से थकी हुई आई होगी, मामा ने जवाब दिया। डियर कजिन यहाँ भी तो देखो भाई को भूल गई, अशर ने इससे कहा। अरे अशर भाई भी आए हैं, मिल गई ऑफिस से फुर्सत आपको? यस मिल गई, और अगर फुर्सत नहीं मिलती तो इस बार तो किसी भी तरह आना ही था, मैंने आखिर को इतने दिनों से मिला नहीं हूँ अपनी सिस्टर से। बहुत अच्छा किया, वो बोली। रात को यशल रूम में आई, सील चेक किया तो देखा अली की दस बजे की तीन मिस कॉल्स लगी हुई थीं और अब ग्यारह बज रहे थे। ओह अली ने कॉल की थी और मुझे पता ही नहीं चला, वो अफसोस से बोली और उसे कॉल बैक की। दो तीन बेल्स के बाद फ़ोन रिसीव हुआ। सॉरी अली, मुझे पता ही नहीं चला कि आपने कॉल की है, वो मामू मामी आए हुए हैं ना तो उनसे बातों में पता ही नहीं चला, वो जल्दी जल्दी बताने लगी, मन अली नाराज़ ही ना हो जाए। इट्स ओके यार, अली मुस्कुराया। थैंक्स यशल बोली। इतनी फार्मल मत हुआ करो, मेरी यशल बनो, अजनबी यशल नहीं। सॉरी, वो बोली। फिर फार्मल अली फिर बोला। यशल हंसी। तो फिर क्या बोलूं आप ही बता दी। आई लो यू कहो, आई मिस यू कहो, अली फौरन शौक हुआ। मुंह धो रखें, ऐसा मैं कुछ नहीं बोल रही, यशल हंसी। अफअफ लगता है तुम्हारे मुंह से ये सुनने के लिए कोई स्पेशल तरीका यूज़ करना पड़ेगा। जैसे कि किया? यशल ने पूछा। मरने का ड्रामा। अक्सर मूवीज़ में ऐसा ही होता है ना कि हीरो एक्टिंग करता है मरने की और उसकी हीरोइन इकरार कर देती है। ओह हेलो मिस्टर, ये रियल लाइफ है, हाल में पहुंच जाए, यशल बोली। अच्छा सुनो, अली ने कहा। जी परसों आ रहा हूँ मैं, अली ने बताया तो यशल का चेहरा खिल गया। रियली? वाओ, कब, किस टाइम? यशल ने खिलखिला के पूछा। हम मम, यानी इंतज़ार हो रहा है हमारा, अली मुस्कुराया। जी नहीं, ज़्यादा खुश फहम ना हूँ, यशल फौरन बोली। अली हंसा। कभी मानना मत तुम, इकरार सिर्फ नाजुक को सूट नहीं करता, यशल ने उतरा के कहा। यानी ढके छपे लफ्ज़ों में इकरार कर रही हो? जी नहीं। अफअफ लड़की कभी तो हाँ कह दिया करो, अली ने मसनूई नाराज़ी से कहा। क्यों करूं, जबकि इकरार करने के लिए आप हो मेरे पास, यशल ने प्यार से कहा तो अली मुस्कुरा दी। लैला का मूड आज शॉपिंग का था। फातिमा तो अपनी दोस्त के घर गई हुई थी। शहला आपी को कहती हूँ, वो उठी और किचन की तरफ आई। आपी शॉपिंग पे चलें आज। शहला किचन में काम कर रही थी कि लैला चली आई। अभी अभी तो काम पड़ा है इतना सारा, आप फारिग हो जाए तो चलते हैं, वो बोली। हाँ ठीक है, तुम्हें पता है अली आ रहा है, शहला बोली तो लैला चौंकी। कब? ये तो पता नहीं पर दो तीन दिन तक आ जाएगा। ओह यार, फिर तो कल पहली फुर्सत में पार्लर जाऊं, थोड़ी फ्रेशनेस तो हो चेहरे पे जब वो मुझे देखे। लैला को फिक्र लग गई। तुम बस इन्हीं कामों में रहना, शहला चुड़ गई। तो फिर क्या करूं, कहते हैं मर्द के दिल का रास्ता मैदे से हो के गुजरता है, शहला ने कहा। ओह प्लीज़ आपी मैं नहीं बना सकती ये खाना वाना, हाथ ख़राब हो जाएंगे मेरे, वो मुंह बना के बोली। तो फिर बैठी रहो हाथ पे हाथ धर के। अलिफ अच्छा इस बहस को छोड़ी, फारिग हो जाएं तो मुझे बता देना, शॉपिंग पे चलेंगे, कहकर वो पलट गई।
ए कज़न आज शॉपिंग पे चले। वो लॉन में टहल रही थी कि अशर चला आया। आज कल तो आप लोग आए हो, यशल ने कहा। हाँ तो आज क्या शॉपिंग पे जाना मना है, अशर ने पूछा। अरे नहीं नहीं, अच्छा चलें चलते हैं, वो फ़ौरन मान गई। अली भी आ रहे हैं, कल उनके लिए भी अच्छा सा गिफ्ट ले लूँगी, उसने सोचा और मामा से पूछने चली गई। मामा से इजाज़त लेके इस रूम से अपना परस उठाया और चल दी। अशर ने तो शॉपिंग करने में लड़कियों को भी मात दे दी थी, उसे कोई चीज़ पसंद ही नहीं आ रही थी। कितनी शापस इन्होंने छान मारी थी, अभी भी वो एक शापस निकले थे कि यशल बोली, हद है अशर भाई, कोई चीज़ ही पसंद नहीं आ रही आपको। यार मैं बहुत चौजी हूँ, यू नो ना, इतना हैंडसम भी तो हूँ, अशर बोला। आपने लड़कियों को भी पीछे छोड़ दिया है शॉपिंग करने में, आइंदा तो मैं आपके साथ आ। ये वो बोल रही थी कि कोई बहुत तेज़ी में गुजरा, इसे ज़ोर से धक्का लगा, वो गिरने ही लगी थी कि अशर ने उसे बाजू से पकड़ के संभाला। Are you okay sister, Ashar ने फिक्रमंदी से पूछा। जी अशर भाई ठीक हूँ मैं। यार लोग क्या अंधे हैं जो देख के नहीं चलते, छोड़ी आ जाएं आगे चलते हैं। आप ही ये यशल है ना? वो लोग शापस से निकली तो लैला ने उनको यशल की तरफ मुतवज्जह किया। हाँ पर ये इसके साथ कौन है, लैला ने पूछा। मुझे क्या पता को नून है, और तुम क्या उसे देखने लग गई, चलो चलें, शहला ने कहा। भाभी ऐसे कैसे चली जाऊं, ज़रा सील देना अपना। अब क्या करने लगी हो, शहला ने पूछा। यार उनकी एक पक ले लेती हूँ, क्या पता कभी काम ही आ जाए हमारे लाम। यली ने उनकी पकड़ी और फिर इसने देखा कि कोई तेज़ी में इसके पास से गुजरा और वो गिरने लगी तो उसे उसी लड़के ने संभाला। कैमरा तो ऑन ही था। लैला ने खट्टा खिट कई तस्वीरें ले लीं। इसका शैतानी दिमाग बहुत तेज़ी से काम कर रहा था। वो लोग घर आए। लैला की खुशी का आज कोई ठिकाना ना था। रात को शहला इसके पास आए जो अपने सील पे मसरूफ़ थी। क्या करोगी इन तस्वीरों का, शहला ने पूछा। बस देखिए आप, लैला ने कोई नई सुन ली थी, वो सील में लगाई। अब क्या करोगी, सवालिया निशान। देखे ना, लैला ने कहा और सील की तरफ मुतवज्जह किया। लैला ने वो तमाम की तमाम तस्वीरें अली के नंबर पे भेज दी। ये क्या कर रही हो तुम, शहला ने कहा। यशल को रास्ते से हटाने की तैयारी कर रही हूँ, लैला मज़े से बोली। अब अली ये पिक्स देखेगा तो उस यशल को गोली ही मार देगा, वो हंसने लगी। अफफ तौबा लड़की, तुम तो बहुत ख़तरनाक हो, शहला भी हंसने लगी। अली यशल को कॉल करने का सोच ही रहा था कि उसे कुछ तस्वीरें मौसूल हुई। उसने वो ओपन की तो इसके सर पे बम सा फटा। नहीं, ये यशल नहीं हो सकती, उसका दिल मानने से इनकारी था। उसने दोबारा इन तस्वीरों को देखा, वो बिलाशुबा यशल ही थी और एक मैसेज था, शरीफों के सरे बाजार कारनामे देखो। अली का तो दिमाग ही घूम गया। उसने नंबर देखा, उन नंबर था। अली ने गुस्से में मोबाइल दूर फेंक दिया। ये बात दूसरे रात की थी। लैला शहला के पास चली आई। आप ही अली आया नहीं, पूरा दिन गुजर गया आज का, लैला ने पूछा। अरे तुम इतना बड़ा काम कर चुकी हो लड़की, इसका कुछ तो असर हुआ होगा ना इस पे, शहला ने कहा। लैला मुस्कुराई। अब देखना जब वो लौटेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ मेरा होगा, उसने यकीन से कहा।
और अगर ऐसा फिर भी ना हुआ तो तो मैंने अभी हार नहीं मानी है, उसे अपना बना ही लूँगी। अच्छा अभी आपको एक काम करना है, लैला ने कहा। क्या? शहला ने पूछा। आपको अली के दिल में जो गलत फहमी दर आई है उसे हवा देनी है, लैला ने कहा। अरे लड़की, उसे शक हो जाएगा कि ये सब किया धरा हमारा है, शहला घबराएं। अरे ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं आपको बताती हूँ, लैला ने कहा और अपने प्लान के बारे में उसे आगाह करने लगी। पे छली रात से वो बेहद डिस्टर्ब था। एक तरफ वो यशल पे भरोसा करता था, पर वो तस्वीरें वो तो झूठी नहीं थीं और जिस तरह इस लड़के ने उसे बाजुओं से पकड़ा हुआ था। अली ने सर हाथों में थाम लिया। कल से यशल की कॉल आ रही थी पर वो बहुत डिस्टर्ब था। क्या बात करता इससे? कौन था ये जिसने उसको ये तस्वीर भेजी थी? घर का तो हो ही नहीं सकता कोई, क्योंकि सबने ही यशल को दिल से कबूल किया था, फिर ये कौन था? इसका दिमाग माउफ होने लगा था कि उसका फिर सील बजा। यशल प्लीज़, वो इकट्ठाया हुआ था। सील उठा के देखा तो यशल के बजाय शहला भाभी का नंबर देख के चौंका और रिसीव किया। सलाम दुआ के बाद वो बोली, अली मुझे समझ नहीं आ रहा मैं तुमको ये बात कैसे बताऊं, और तुम पता नहीं किया रिएक्ट करो। वो बोली, क्या बात है भाभी? अली बात यशल से रिलेटेड है, शहला ने सामने बैठी लैला की तरफ देखते हुए कहा, जिसने करी उनका इशारा किया। अली चौंका, किया बात भाभी, खैरियत? अली मैं बहुत दिनों से तुमसे बात करना चाह रही थी, मुझे यशल के रंग ढंग ठीक नहीं लग रहे हैं। मतलब मतलब ये कि मैंने इसे कई दफ़ा उसे किसी ना किसी लड़के के साथ हाथ में डाले आते जाते देखा है। जब भी मैं शॉपिंग करने या कहीं भी गई वो मुझे कहीं ना कहीं किसी ना किसी के साथ नज़र ही आई। अली का दिल ऐसे जैसे धड़कना ही भूल गया। भाभी क्या पता इसका कोई कजिन हो, उसने इसका बौदा सा दफ़ा किया। अरे छोड़ो जो किस नूनिया भाई होते हैं ना वो पता चलते हैं। और ज़रा बात सुनो मेरी, तुम अगर वो कजिन भी हैं तो क्या वो इस तरह लेके घूमी गे यशल को? अली खामोश हुआ, वरना दिल तो खून के आंसू रो रहा था। और तुम्हें पता है कि आज सुबह अलिफ यकिन नून नंबर से मुझे मौसूल हुई है। अली का सांस रुका। अली इसको ये सब करने से रोको, कल को उसने हमारे घर की इज्जत बनना है, क्या इज्जत रह जाएगी हमारी? तो क्या वो तस्वीर इसके घर तक भी पहुंच गई हैं, इसने सोचा। भाभी मैं आपको बाद में कॉल करता हूं, कहकर बना जवाब सुने उसने फ़ोन रख दिया। काम हो गया, भाभी ने खुशी से कहा। ओह वाह, आप ही किया एक्टिंग की है, मान गई आपको, उसने खुशी से शहला को गले लगा लिया। अली ने फ़ोन रख दिया। एकदम से ही इस दम घुटने लगा था, हर चीज़ से वहशत होने लगी थी। उसने गुस्से में सारी चीज़ें तहस नहस कर दी। वो छः फीट का लंबा चौड़ा आदमी ज़मीन पर सर झुकाए शिकस्त खुर्दा आदमी की तरह घुटनों के बल बैठा था। आंसू भिल भिल इसकी आंखों से बह रहे थे। सामने ही दीवार पे इसकी पक लगी थी। वो चलता हुआ इस तक आया। इतना बड़ा धोखा यशल, इतना बड़ा धोखा, क्या कमी रह गई थी मेरी मोहब्बत में? वो चीख रहा था। बताओ। इस ने फ्रेम पे जोर से हाथ मारा कि फ्रेम का नाजुक शीशा टूट गया और कुछ कांच इसके हाथ में लग गए। मुझे तुम सब लड़कियों से अलग लगती थी, पर तुम भी वही निकली। धोखा दिया है तुमने मुझे यशल, में कभी मुआफ नहीं करूंगा।
अलिफ तुम्हें उसने अपनी आंखें बेदर्दी से रगड़ी। यशल कब से रूम में बैठी अली को कॉल पे कॉल किए जा रही थी। परेशानी से इधर इधर टहलते हुए इसका दिल अनजाने खौफ से लरज़ रहा था। कभी ऐसा हुआ नहीं था कि अली ने उसकी कॉल अगनूर की हो, पर आज दो दिन से से ज़्यादा हो गए थे, पर इसकी कोई खैर खबर नहीं थी। कहीं अली को कुछ, इसका दिल कांपा नहीं नहीं अल्लाह ना करे। उसने उसे दोबारा कॉल की पर जवाब न दारित। यशल बेटे क्या कर रही हो, रूम से बाहर आओ, तुम्हारी मामी और अशर कब से तुम्हारा पूछ रहे हैं और अब तो डिनर का टाइम हो रहा है। वो जो इधर इधर टहल रही थी मामा की बात पे की, जी मामा आती हूँ, जल्दी आना कहकर वो चली गई। वो फिर उसे कॉल करने लगी। अली क्या हो गया है, कहाँ हो आप? अली ने वापस आने का भी कहा था पर वो नहीं आया था, जाने वजह क्या थी। मामा की आवाज़ पे वो फिर चौनकी और सील रख के रूम से बाहर चली गई। इन दो तीन दिनों में पता नहीं कितने मैसेजेस और कॉल्स कर चुकी थी वो, पर किसी बजी मैसेज या कॉल का रिप्लाई नहीं आया था। वो बहुत डिस्टर्ब थी। खाना खा के वो दोबारा रूम में आई और फिर से उसे कॉल करने लगी। इस बार कॉल रिसीव हुई। यशल ने सिक का सांस लिया। शकर अली, आपने कॉल तो रिसीव की, मैं कब से कॉल कर रही थी आपको, आप ठीक है ना? यशल ने पूछा। मुझे कॉल क्यों कर रही थी? अली ने सपाट लहजे में कहा। क्या हो गया है अली, आपको नहीं करूंगी तो किसको करूंगी? यशल ने कहा। बहुत से लोग हैं जो तुम्हारे मुंतज़िर होंगे, अली ने कहा। यशल समझी वो उसे तंग करने को कह रहा है, तभी मुस्कुराई और शरारत से बोली, हाँ हैं तो। यशल बोली तो अली के दिल से हौक उठी। तो जाओ उनसे बात करो, अली ने ज़ब्त से कहा। कोई आपकी तरह स्पेशल नहीं है ना, किससे बात करूं? ओह शट अप यशल, बेवकूफ़ किसी और को बनाओ जाके। वो एकदम ज़ब्त खो बैठा। क्या हो गया अली? यशल हैरानी से बे वली कभी अली ने उससे इस तरह बात नहीं की थी। ये तुम मुझसे पूछ रही हो मुझे क्या हवा है? तुम्हें खुद पता होगा कि तुमने किया है या किया करती फिर रही हो, अली ने मानी खेजी से कहा। तो यशल ने नासमझी से पूछा, क्या मतलब? मुझसे मतलब पूछ रही हो तुम? वाह, साफ साफ बात करें अली, पहेलियां ना बुझवाएं। अच्छा साफ साफ बात करूं तो ये बताओ कि वो लड़का कौन था जिसके साथ तुम शॉपिंग करती फिर रही थी? अली ने पूछा। कब? यशल ने पूछा। और अशर का तो उसके जहन में ही नहीं था। अली मुस्कुराया। तुम इस एक लड़के को भूल गई यशल, कितनों के साथ शॉपिंग करती रहती हो? अली ने जहर में डूबा तनस किया। शट अप अली, आपकी हिम्मत कैसे हुई इस तरह बात करने की? यशल को अली का यूं कहना ज़रा अच्छा ना लगा, इसकी आंखें भीग रही थीं। तो किस तरह बात करूं, मैंने सिंपल ये पूछा है एक दो दिन पहले तुम किसके साथ शॉपिंग पे थी? यशल को याद आया वो अशर भाई के साथ गई थी पिछले दिनों शॉपिंग पे। अली वो अशर भाई थे मेरे मामों के बेटे, और वो भाई हैं मेरे, आपने ऐसा सोचा भी कैसे? अच्छा अली ने सिर्फ इतना कहा। यशल की दिल को कुछ हुआ, एक गलत फहमी की वजह से वो इससे दूर जा रहा था, वो कैसे उसे दूर जाने देती। अली आपको बुरा लगा मेरा इस तरह से अशर भाई के साथ जाना? यशल ने पूछा। अली खामोश रहा। अली सूरी अली मैं आइंदा नहीं जाऊंगी, प्लीज़ यूं तक ना रही।
मुझसे नाराज़ ना हूँ प्लीज़ अली, वो रोने लगी थी। यशल में बिजी हूँ, बाद में कॉल करता हूँ, अली ने कहा। नहीं पहले बताएं, मुआफ़ कर दी आपने मुझे, यशल ने रोते हुए कहा। यशल में करता हूँ बाद में कॉल, वो इकताया। इसका रोना उसे तकलीफ भी दे रहा था। पहले बताएं, वो बजिद थी। अच्छा कर दी मुआफ़, अब रोना बंद करो, मैं बिजी हूँ, बाद में करता हूँ कॉल, अली झंझलाया। थैंक यू अली, यशल बोली। अली फ़ोन रख चुका था। यशल को मालूम भी नहीं था अली इतनी सी बात का इतना शदीद रद्दअमल देगा। वो हैरान थी। वो अली से बेहद मोहब्बत करती थी, इसलिए उसे अपने इस रिश्ते को बचाना था और इसलिए अली के आगे ना चाहते हुए भी वो झुक गई थी। अली थक के बेड बैठ गया और सर हाथों में थाम लिया। किसका यकीन किया जाए, यशल का या भाभी का? यशल इससे झूठ नहीं बोलेगी, पर भाभी को झूठ बोल के क्या मिलेगा? और फिर वो तस्वीर उनको भी भेजी गई हैं, इसके अलावा इन्होंने भी यशल को देखा है किसी के साथ, वो झूठ नहीं बोल सकती। तो क्या यशल? वो एकदम खड़ा दिया और खिड़की में जाके खड़ा हो गया। वो उस वक्त बहुत तकलीफ में था, फैसला हो चुका था। इस दिन के बाद से सब कुछ बदल गया था। वो अली जो इससे बात किए बगैर उसे देखे बगैर रहता नहीं था, वो अब कई कई दिन हो जाते इससे बात नहीं करता था। यशल रोज़ उसे कॉल करती, रोज़ मैसेज करती, पर जवाब नदारिद होता। वो बहुत डिस्टर्ब रहने लगी थी। ये क्या हो रहा था इसकी ज़िंदगी में? अक्सर अली का मोबाइल ऑफ मिलता और अगर उन भी होता तो कॉल रिसीव ना करता, और अगर करता भी तो इसके पास बिजी होने का बहाना मौजूद होता। वो जो दिन में चौबीस में से सोलह घंटे बात किया करते थे, अब दिन किया हफ्ते गुजर जाते, वो उसे पूछता नहीं था। यशल इन दिनों बहुत डिस्टर्ब रहने लगी थी। गलती कहाँ हुई थी वो समझ नहीं पा रही थी। वो कई बार इससे मैसेजेस करके माफ़ी मांग चुकी थी, पर इसे एक का रिप्लाई ना। अली ने जैसे इससे लाताल्लुकी इख्तियार कर चुका था। शहला बराबर अली को वरगलाती रहती थी और अली उनकी हर बात को सच समझता कि भाभी भी कभी झूठ बोल सकती है। दिन यूं ही तेज़ी से गुजरते रहे, दोनों में फासले बढ़ते जा रहे है थे। दोनों ही खुश ना थे। अली कई बार अपने घर आया पर यशल से मिलने एक बार भी ना गया। शहला और लैला इस तब्दीली से बेहद खुश थीं। सच को तमीज़ ही नहीं बात करने की, झूठ को देखो कितना मीठा बोलता है। वो रोज़ उसे कॉल करती और आज इत्तेफाक से कॉल रिसीव की गई थी कि अली फिर वही बोला, मैं बिजी हूँ। अली आई नो, ऐसा कुछ नहीं है, प्लीज़ मुझे मेरी गलती तो बताएं, यशल बोली। क्या मतलब मैं बहाने बनाता हूँ हर बार, वो बेरुखी से बोला। यशल ने उंगली की पूर से अनखुन की नमी साफ की, फिर बोली, कोई बात नहीं, मुझे मालूम है था आप यही कहोगे, मुझे भी मालूम था, अब तो तुम समझ गई होगी, वो मानी खिजी से बोला। हम शायद या शायद नहीं भी। कुछ देर को वो खामोश हुई, फिर बोली, अली आप बहुत जालिम हैं। अली ने एक गहरा सांस लिया। जिंदगी से और वक्त से बड़ा जालिम भी कोई हवा है। खैर मैं फ़ोन रखता हूँ, कहकर उसने फ़ोन रख दिया। सही कहते हैं आप अली, ज़िंदगी और वक्त से बड़ा तालम कोई नहीं होता, यशल ने बंद फ़ोन को देखकर कहा।
यशल लॉन में गुमसुम सी बैठी थी। आज छह माह हुए थे अली ने एक बार उसे पलट के ना पूछा था, क्या मोहब्बत ऐसी होती है कि थोड़ी सी गलत फहमी पे अपने महबूब से किनारा कुशी कर ली जाए? मोहब्बत का दिल तो बहुत फराख होता है। फिर ये किया हुआ था क्या इस दुनिया की तरह मोहब्बत के कवानीन व उसूल भी बदल चुके हैं? शायद हाँ। वो तो उसे अपनी ज़िंदगी कहता था, अपनी जान मानता था। यशल से दूरी तो उसे मौत के मुतरादिफ लगती थी, तो अब ये किया था, ये तो उल्टा हो गया था। मरने का दावेदार वो था और मर वो रही थी, वो भी पल पल। वो इन्हीं सोतों में गुम था। ये कि उसका मोबाइल बजा बे दिल्ली से उसने अपना सील उठाया, देखा तो अली कॉलिंग का नाम जगमगा रहा था। वो इसका दिल एकदम खुशगवारी में धड़का, जल्दी से कॉल रिसीव की। हेलो अली, आवाज़ में गर्म जोशी थी। यशल मुझे मिलना है तुमसे, मगर दूसरी तरफ लहजा सपाट था, ना सलाम ना दुआ ना ये पूछा गया कि मैंने इतने दिन फ़ोन नहीं किया तो ठीक तो हो तुम। रैली अली, मैं भी आपसे मिलना चाहती हूँ, मैं बहुत बहुत मस कर रही थी आपको। आंखों में यकदम आंसू भर आए थे पर होंठों पे दिलफरेब मुस्कान थी। जगह और टाइम में तुम्हें मैसेज कर दूंगा, तुम आ जाना, कहकर वो फ़ोन रखने लगा तो यशल बोली, अली कैसे हैं आप? ठीक, मुख्तसर जवाब मिला। कुछ देर खामोशी रही तो अली बोला, मैं रखता हूँ फ़ोन। सुनो एकदम यशल बोली, आवाज़ में लड़खड़ाहट थी, आंसू बहुत तेज़ी से उसका चेहरा भगूने लगे थे। कितना तकलीफ दह होता है ना वो वक्त जब आपको किसी से बात करने की तलब हो और वो अपने आप को मसरूफ़ जाहिर करे। इसकी बेअतनाई पे इसका दिल कट रहा था। आज अपनी यशल से नहीं पूछोगे कि कैसी है वो? लहजे में एक हसरत थी। दोबारा फिर उन दोनों के दरमियान खामोशी दराई। फिर अली बोला, जब मिलने आओगी तब पता चल जाएगा अलिफ कि तुम कैसी हो। खैर मैं बिजी हूँ, अल्लाह हाफिज़, कहकर उसने फ़ोन रख दिया। कहते हैं ना कि जब अपनी अहमियत खुद बतानी पड़ जाए तो समझ लो कि अब तुम्हारी कोई अहमियत नहीं रही। यशल अली की बताई हुई जगह पे पहुंच गई थी। अली वहां पहले से मौजूद था। इतने दिनों के बाद देख रहे थे दोनों एक दूसरे को। यशल की आंखों में नमी दर आई। कैसे हैं? आज भी यशल ही बोली थी। ठीक, खैर बैठो। जब वो बैठ चुके तो अली बोला, यशल मेरा मानना यह है कि जिस रिश्ते में एतबार ना हो इस रिश्ते को ख़त्म हो जाना चाहिए। मैंने इतने दिन हमारे इस रिश्ते को लेके बहुत सोचा, बहुत मैंने सोचा कि बता दूं तुम्हें ताकि वक्त पे हम अपनी ज़िंदगियों का फ़ैसला कर लें। मुझे समझ नहीं आती तुम्हें मुझ में ऐसा किया अच्छा लगा था कि तुमने मेरी मोहब्बत कबूल कर ली थी। अभी हम इतना करीब नहीं आए हैं कि दूर ना जा सके। पूरी ज़िंदगी पड़ी है हमारी, कभी ना कभी मैं तुम्हें और तुम मुझे भूल ही जाओगी। बेहतर है वक्त पे अपनी हम राहें जुदा कर लीं। मैं ज़बरदस्ती रिश्तों का कायल नहीं हूँ, कल को ये ना हूँ कि हमें पछताना पड़े। सौ इसने बात कहते कहते अधूरी छोड़ दी और यशल की तरफ देखा जो दुआ होते चेहरे के साथ उसे देख रही थी बना आंखें झपके। मेरा ख्याल है आगे की बात तुम समझ गई होगी। अली खड़ा हुआ। अल्लाह हाफिज़ कहकर वो जाने लगा। यशल हिम्मत करके खड़ी हुई।
मेरा कसूर बता सकते हैं। अली पलटा मुझसे मिलना और कहकर चला गया। वो पता नहीं कैसे अपने आप को घसीटते घसीटते घर लाई थी। अपने कमरे में आके दरवाज़ा लॉक किया और वहीं बैठती चली गई। घर में इस वक्त शायद कोई नहीं था। उसका दिल किया चीख चीख कर रोए। आज इसके ऊपर क़यामत टूटी थी। इसे आज पता चला था बर्बाद होना कसे कहते हैं। वो बेतहाशा रो रही थी। आज ऐसा लगता था इसकी रूह फना हो जाएगी और फिर एकदम उसे जोर का चक्कर आया और वो बेसद ज़मीन पे गिरी। अफफ आपी, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। अली अब जब भी आता है यशल से मिलता ही नहीं है। लैला के पाँव खुशी से ज़मीन पे नहीं टक रहे थे। ज़्यादा खुश मत हो, अभी वो अलिफ सी से ही मिलने गया हुआ है। शहला ने उसकी खुशफहमी ख़त्म करना चाहिए। अरे आ गया है अली, अभी अभी आया है और आपको एक बात बताऊं। लैला बोली। हाँ बोलो। अभी फातिमा अली से यशल का पूछ रही थी तो अली ने उसे झड़क दिया और कहा कि खबरदार जो आज के बाद इसका नाम भी लिया। अफफ आपी, आपको मैं बता नहीं सकती मुझे कितनी खुशी हुई है। क्या सच में? ऐसा कहा अली ने। शहला ने बेयकीनी से कहा। हाँ आपी, यकीन नहीं आ रहा ना। लैला हंसी। मुझे तो लगता है ये इसकी आज यशल से आखिरी मुलाकात थी। शहला बोली। हाँ, सुकून मिल गया आज मुझे, वरना इस यशल ने तो जीना हराम किया हुआ था मेरा। लैला बोली। अरे चलो, क्या आज के दिन भी इसको याद करने बैठ गई हो। अब एक बात सुनो मेरी, अली के साथ अब ज़्यादा से ज़्यादा रहो, समझ आई? हाँ हाँ, अब आप देखती जाएं। किसी से मोहब्बत इंसान को बहुत कमज़ोर कर देती है, नहीं बेबस, बहुत मजबूर, इतना कि फिर इंसान इसके सामने घुटने टेकने पे मजबूर हो जाता है। यशल उस वक्त हॉस्पिटल में थी। इसे नर्वस ब्रेकडाउन होते होते बचा था। बहुत देर तक जब वो रूम से बाहर ना निकली, दरवाज़ा खटखटाने के बावजूद भी जब कोई जवाब ना मिला तो दरवाज़ा का लॉक तोड़ा गया और जब जा के देखा तो वो बेसत पड़ी थी। उसे फौरा हॉस्पिटल ले जाया गया था। सबने इससे वजह पूछनी चाहिए मगर उसने एक लफ्ज़ मुंह से ना निकाला। बहुत कोशिशों के बाद भी जब वो ना बोली तो सबने पूछना तर्क कर दी और कुछ डॉक्टर्स की भी हिदायत थी कि इस पे जोर ना दिया जाए क्योंकि फिर इसके ब्रेन पे असर हो सकता था। अतिया और अरसलान को कुछ कुछ अंदाज़ा तो था ही, पर इन्हें भी कन्फर्म नहीं था कि बात किया है। कुछ दिन बाद उसे डिस्चार्ज कर दी गई। अलिफ घर आके भी वो किसी से बात ना करती। बहन भाई शोर करते, बातें करने की कोशिश करते पर वो कुछ ना बोलती। इस रात जब मामा ने इससे पूछा तो तब यशल के होंठों पे लगा कुफल टूटा और उसने सब कुछ बता दिया। आज फिर से वो बेतहाशा रोई थी कि मामा को संभालना मुश्किल हो गया था। अरसलान को भी पता चला तो उसे भी बहुत दुख पहुंचा। जिंदगी का काम है गुजरना और वो गुजर रही थी, पर अली की मोहब्बत उसके दिल में जहाँ की तहां मौजूद थी। वो अलिफ से लाख भुलाने की कोशिश करती पर हमेशा नाकाम होती। मैं आपको भूलना चाहती हूँ अली, पर आज भी आप मेरे दिल का हिस्सा हो। आपने एक बार मुझे कहा था कि मुझे आप में क्या अच्छा लगता है। मैं आपको कैसे बताती मुझे आप में यह क्या अच्छा नहीं लगता था। आपका मेरे इर्द गिर्द घूमना, आपकी हर वक्त की तवज्जो, आपका जान छिड़कने वाला हर अंदाज। मैं रेत की एक दीवार की तरह थी, मुझे टूटने से खौफ आता था, पर आपने मुझे संगमरमर समझ लिया और बेदर्दी से तोड़ दिया।
मैंने सुना था कि लोग मोहब्बत के बाद बदल जाते हैं, मुंह मोड़ लेते हैं, पर मैंने तो तुम्हें कभी लोगों में गिना ही नहीं था। वो बेड पे बैठी कराउन से टेक लगाए सोच रही थी। दो आंसू टूट के इसकी आंखों से गिरे थे। खुश तो वो भी नहीं था अपने फैसले से, पर वो इस दिल का किया करता जो अब किसी तौर मानता ही नहीं था। कहते हैं ना कि मर्द के दिल में अगर शक का बीज पैदा हो जाए तो वो अपनी जड़ें मजबूत तो कर सकता है पर ख़त्म नहीं कर सकता। अली के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला था। गलत उन दोनों में से कोई भी नहीं था, हालात ही अब से पैदा हो गए, वो भी किया करता। कितनी ही देर वो सड़कों पे फिरता रहा। घर आके उसने शावर लिया। गाफ भी अपने अंदर की घटन को ख़त्म करने की नाकाम कोशिश करना चाहिए, पर वो तो वैसी की वैसी ही थी। इसने अपना सर हाथों में ले लिया। नहीं मुझको शिकायत अब किसी से, बज़ाहिर खुश हूँ लेकिन सच बता दूँ, मैं अपने आप से रूठा हूँ, बस अपने आप से रूठा हुआ हूँ। कितनी ही देर वो यूं ही बैठा रहा कि दरवाज़ा नाक हुआ। उसने पोजीशन तब भी चेंज ना की, वो अभी किसी से भी बात करने के मूड में नहीं था। अली आ जाओ खाना खा वाओ दरवाज़ा नाक करके लैला इसके कमरे में दाखिल हुई। अली कुछ ना बोला। अली लैला ने फिर कहा अफफ, एक तो ये मजनू। लैला दिल ही दिल में तपी लेकिन लहजे में मिठास भर के बोली, अली आर यू ओके? वो चलती हुई इस तक आई। क्या हवा है? वो बनावटी पन से बोली, हालांकि अच्छी तरह जानती थी कि क्या हवा है उसे। अली लैला ने इसके कंधे पे हाथ रखा। अली चौंका, फिर इसका हाथ अपने कंधे पे देख के गुस्से की एक लहर इसके रगवाओ पे में दौड़ गई। डोंट टच मी लैला, ये क्या तरीका है? और ये तुम किससे पूछ के मेरे रूम में आई हो? लैला भौचक्का सी उसे देख रही थी। अली मैं तो खाने के लिए बुलाना है। तुम खाने के लिए बुलाने आई हो? फातिमा कहाँ है जो तुम आई हो? चलो निकलूं यहाँ से फौरा। अली ने लिहाज बराए ताक रख के कहा और दरवाजे की तरफ इशारा किया। अली ये तुम मुझसे किस तरह बात कर रहे हो? मैं मेहमान हूँ। लैला ने कहा। तो क्या मेहमान हर एक के कमरे में यूं है उठा के आ जाते हैं? मेहमान हो तो मेहमान बन के रहो, आई समझ। और तुम्हें पता नहीं है कि गैर आदमियों के कमरे में यूं मुंह उठा के नहीं आते हैं। अली ने गुस्से में उसे अच्छी खासी झाड़ पला दी थी। लैला का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। प्लीज़। अली ने फिर दरवाजे की तरफ इशारा किया जिसका मतलब था दफ़ा हो जाओ। लैला तिलमिलाती हुई बाहर निकल गई। यशल ने अपने आप को पढ़ाई में बेहद मसरूफ़ कर ली था। हाय बहना, अभी भी वो किताबों में सर खपा रही थी कि अरसलान भाई की आवाज़ पे चौंकी। कैसी हो? इन्होंने मुस्कुरा के कहा। ठीक। वो मुस्कुराई पर आंखों में उदासी का डेरा था। लग तो नहीं रही हो। वो फिर बोले। वो कुछ बोलने लगी कि मामा चली आए। अरे अरसलान बेटा आप कब आए? इस्लाम वालेकुम चाची, बस अभी आया हूँ। वालेकुम अस्सलाम बेटा बैठो ना, इन्होंने कहा। चाची ये यशल को देखें कितनी पढ़ाकू हो गई है, मुजाल है जो किताबें बंद करके भाई से बात ही कर ले। उसने किताबें लेके बैठी यशल को देख के कहा, यशल बेटा जाओ किताबें रखो और भाई से तो बातें करो। अतिया चाहती थी वो जल्द से जल्द नॉर्मल हो जाए, इसकी ये हालत उनसे देखी ही नहीं जाती थी।
यशल बकस रखने गई ते अतिया अरसलान से बोली, बेटा इसे समझाओ, ज़िंदगी ऐसे नहीं गुजरती। ये तो ऐसे अपने आप को घला रही है, अपना नुकसान कर रही है। चाची आप बेफिक्र रही, मैं बात करता हूँ यशल से, आप टेंशन ना लें। अरसलान ने इन्हें तसल्ली दी। मुझे उम्मीद है कि वो तुम्हारी बात ज़रूर समझेगी, अतिया बोली। अरसलान यशल के पास बैठा इससे बातें कर रहा था कि बातों बातों में अरसलान बोले, तुम्हें मालूम है दुनिया में सबसे कीमती चीज़ क्या है? हम मम। यशल ने हमें सर हिलाया। बताओ। इंसान की ज़िंदगी में सबसे कीमती चीज़ ज़िंदगी है। ये कैसा उलझा हुआ जवाब है? अरसलान भाई ने पूछा तो यशल बोली, जैसी ज़िंदगी है वैसा ही जवाब है। बिल्कुल नहीं, ज़िंदगी को उलझा हुआ हम खुद बनाते हैं यशल। तो फिर आप ही बताएं कि ज़िंदगी क्या है। मुझसे पूछो तो ज़िंदगी की सबसे बेहतरीन और कीमती चीज़ ख्वाब है, क्योंकि अगर ख्वाब ना हो तो ज़िंदगी जीने के लायक नहीं होती। और जिनके ख्वाब ही टूट जाएं तो वो क्या करे, मर जाए? बिल्कुल नहीं, ख्वाब टूटते हैं तो नए सिरे से हम इन्हें बिन भी लेते हैं और इन ख्वाबों को पूरा करने की कोशिश भी करते हैं। हाँ, कुछ ख्वाब पूरे नहीं होते, पर इसका मतलब ये नहीं कि हम ज़िंदगी से मुंह मोड़ लें या उन टूटे हुए ख्वाबों को याद करके हम अपने अच्छे दिन भी गंवा दें। यशल, ज़िंदगी हमेशा जीने का नाम है, उसे गुजारो मत, नए सिरे से ख्वाब देखो और उसे पूरा करने की कोशिश करो। ये बहुत मुश्किल है अरसलान भाई, यशल दिख से बोली। मुश्किल है पर नामुमकिन नहीं। तुम किसी एक की याद में इतने सारे मोहब्बत करने वालों को दिख दे रही हो। यशल, सोचो तुम्हारे पेरेंट्स किस अजियत से गुजरे हैं। पिछले दिनों जब तुम हॉस्पिटल में थी वो धीरे धीरे उसे समझा रहे थे। तुम उनका तो सोचो गुड़िया। अरसलान भाई ठीक ही तो कह रहे हैं, जिसने मुझे छोड़ दिया मैं इसके पीछे अभी तक भाग रही हूँ और अपने से मोहब्बत करने वालों को तकलीफ ही तो दे रही हूँ, उसने दिल में सोचा। I hope तुम मेरी बात समझ रही होगी, अरसलान भाई ने कहा तो उसने मुस्कुरा के सर हिला दी। इंशाअल्लाह देखना तुम्हारे नसीब में इससे भी अच्छा और बेहतर कोई होगा, इन्होंने मुस्कुरा के कहा तो यशल खामोश हो गई। क्या कहती कि ज़रूरत अच्छे की नहीं होती, उसकी होती है जिससे मोहब्बत हो। लैला तिलमिलाती हुई अपने कमरे में आई। गुस्से से उसका बुरा हाल था। अली ने आज इसकी अच्छी खासी इंसल्ट की थी। हिम्मत कैसे हुई इसकी मुझे इतना कुछ सुनाने की, समझता क्या है वो अपने आप को। यशल की यादों में मजनू ही बन गया है। होनहा इतनी तजलील तो आज तक मेरी किसी ने नहीं की और ये अली। गुस्से से उसका चेहरा लाल ही रहा था। लैला आ जाओ, यहाँ क्यों बैठी हो? फातिमा ने उसे आवाज़ दी। ये तुम अपने भाई से नहीं पूछती हो? घर आए मेहमान के साथ कोई ऐसा रवैया रखता है? लैला तो वैसे ही कुड़ रही थी। फातिमा आई तो उसे सुनाने लग गई। हुआ क्या है, क्या कहा है भाई ने? ये तुम उसी से पूछो। इतने में शहला भी चली आई। क्या हवा? आप ही अली ने मेरी बहुत इंसल्ट की है, हालांकि आपने ही मुझे कहा था ना कि अली को खाने के लिए बुला लूँ। What अली ने इंसल्ट की तुम्हारी? शहला मुड़ी और अपना सास को मुखातिब करके बोली, देख रही आप अलिफ, मी अली ने मेरी बहन की बेइज्जत की है, मैंने ही उसे कहा था कि अली को खाने के लिए बल्ला लाए। शोर की आवाज़ पे अली भी रूम से बाहर आया। अली मैं क्या सुन रही हूँ, तुमने लैला से बदतमीज़ी की है। मैं ऐसा तो नहीं सुन जती थी तुम्हें। अली खामोश खड़ा था। लैला को लगा वो इससे मुआज़रत करेगा अपने रवैये की पर। अम्मी प्लीज़, ये मेहमान हैं एक तरह से, और जो मैंने इन्हें कहा वो इतना गलत भी नहीं है कि गैर मर्दों के कमरे में मुँह हिट हाँ के नहीं आ जाता। लैला को एक बार फिर सबके सामने अपनी इंसल्ट होती हुई फेल हुई। बहरहाल आइंदा से फातिमा आए मुझे बोलने जो भी बोलना है, मुझे भूख नहीं है और मुझे कोई डिस्टर्ब भी ना करे। वो बोल के फिर अपने रूम में चला गया। अली ने घर में सख्ती से मना किया हुआ था कि यशल का नाम कोई ना लेना, इससे कोई राब्ता रखे। अली की अम्मी और बहनों को यकीन ही नहीं था कि यशल ऐसी हो सकती है, वो मानने को तैयार ही नहीं थी, इन्हें ये किसी की साजिश लगती थी। अली के मना करने बावजूद अली की बहनें और अम्मी इससे हर टाइम राब्ते में रहते थे, जिसका इन्होंने अली को भी नहीं बताया था। इस दिन के बाद से वो ज़िंदगी की तरफ आने लगी थी, फिर से हंसने बोलने लगी थी। वक़ार और अतिया उसे ऐसे देख के बेहद खुश थे और वो अपने पेरेंट्स जो देख के, पर इसे क्या पता था इसकी ये खुशियाँ भी आर्जी हैं। ये सुबह दस बजे का वक्त था। यशल यूनी गई हुई थी। अलिफ सीन से छोटी सेकंड नंबर वाली बहन कॉलेज गई थी और सबसे छोटा मुस्तफ़ी गया हुआ था। अमल और गज़ल ने आज छुट्टी कर ली थी, वो घर थी। यशल आज जल्दी यूनी से घर के लिए निकल गई थी। पता नहीं क्यों दिल इतना घबरा रहा था। वो जैसे ही घर के करीब पहुंची तो देखा बहुत से लोग इसके घर के पास जुमा थे, कुछ लोग घर के अंदर थे। इसका दिल घबराया। तेज़ी से चलते हुए वो घर के करीब पहुंची तो किसी की आवाज़ इसके कान में पड़ी। बड़ी ही दाल दर्दनाक मौत हुई है, सिलेंडर फटा है घर में, चारों में से कोई भी नहीं बचा, यहाँ तक के चेहरों की शनाख्त मुश्किल हो रही है। बेचारे तीनों बचे जाएंगे कहाँ, इतना हंसता बिसता घर था वकार भाई का। यशल के पैरों के नीचे से ज़मीन ही निकल गई, ऐसा लगा जैसे आसमान फटा हो इसके ऊपर। वो सुन खड़ी रह गई। इस दिन फिर वो बेतहाशा रोई थी, इतना कि लगता था कि जैसे वो भी मर जाएगी। तीन दिन तक तो इसको यही नहीं पता था कि वो कहाँ है, इसके बहन भाई कहाँ हैं, इसके घर वालों का कफन दफन कैसे हुआ। और जब तीन दिन बाद होश आया तो उसका दिल फटने लगा था। उन चंद दिनों में वो बहुत तेज़ी से बर्बादी की तरफ घसीटी गई थी। क्या वो अब भी जिंदा थी इतना कुछ होने के बावजूद भी? अली के सब घर वाले आए थे इसके पास, पर जिसका इंतज़ार था वो ही नहीं आया था। कभी कभी मरने के लिए जहर की ज़रूरत नहीं पड़ती, हस्सास इंसानों को तो लोगों के रवैये ही मार डाल यते हैं और वो मौत ज़्यादा अजियतनाक होती है। वक़ार आफंदी और अतिया के इंतकाल को एक माह हो गया था। इस दिन के बाद ना फपू ने आके पूछा ना किसी चाचा ने। क्या रिश्तेदार इस तरह होते हैं कि अपने खूनी रिश्तों को ही ना पूछें, खूनी रिश्ते भी भाई के बचे। मामी तो इन्हीं के पास रुकी हुई थीं क्योंकि वो लोग अभी छोटे थे। इसे लगता था जैसे वो एक तपते सहरा में आखड़ी हुई है।
जहां दूर दूर तक कोई साया नज़र नहीं आता था। एकदम से वो बहुत अकेली हो गई थी। मोहब्बत हो भी जाए तो मेरा ये बख्त ऐसा है, जहां पे हाथ में रख दूं वहां पे दर्द बढ़ जाए, मोहब्बत सर्द पड़ जाए। वक़ार तो चला गया दुनिया से, अब जो दौलत मिलती थी ना वो भी हाथ से चली गई। अब तो काश कुछ हमारे नाम ही करके चला जाता, हम भी दुआ दे देते। राबिया को तो अफसोस ही हो रहा था दौलत के हाथ से चले जाने का। कहते हैं भाई तो बहनों की जान होते हैं और बहनें तो इन्हें खुश देख के ही खुश रहती हैं, उन पे अपनी जान लुटाने से भी दरेग नहीं करते। पर यहाँ तो गंगा ही उल्टी बहती थी। यहाँ बहनों को भाई के मरने से ज़्यादा भाई की दौलत के चले जाने का दुख हो रहा था। अलिफ बे क्या कह सकते हैं, छोड़ी इस बात को, बच्चों की खैर खबर लेकर आए। ज़रमीना बोली, अरे छोड़ो, जिस मकसद के लिए हम वहाँ जाते थे अब वो मकसद ही ख़त्म हो गया है, अब जाके क्या करना वहाँ। राबिया झट बोली, सब कुछ बच्चों के नाम करवा के गया है। वो फिर शुरू हो गई थी। वैसे मैंने एक हल सोचा है इसका, जिससे हमारे पास पूरी दौलत आ सकती है। कब से चुप हाशिम ने कुछ सोचते हुए कहा, क्या हल है जल्दी बताओ। फप्पू की आंखें चमकी, क्यों ना हम वक़ार की बेटी यशल की शादी अपने बच्चों में से किसी से कर दें, तो इससे क्या होगा, पूरी दौलत इसके पास थोड़ी है, उसके अभी एक बहन और एक भाई मौजूद है और भाई का हिस्सा बहनों से ज़्यादा होता है। राबिया बदमज़ा हुई तो अनम भी फौरा बोली, वो तो अभी छोटे हैं और यशल की दौलत तो हाथ में आ ही जाएगी हमारे, बाकी की हम इसे से ज़बरदस्ती हथिया लेंगे। हाँ जैसे वो फौरा दे दी हमें होनहा। ये आजकल के बच्चे बहुत तेज़ हैं, एक नंबर के ढीठ, तभी तो हम यशल का इंतखाब कर रहे हैं। इसमें और लोगों की तरह चालाकी नहीं है, जिस रुख पे मोड़ेंगे मुड़ जाएगी और ज़रा सा टार्चर करेंगे तो उसके बहन भाई खुद अपना हिस्सा भी हमें दे देंगे। समी बोली, मुझे तो ये सब ठीक नहीं लग रहा है, हम यतीमों का हक खा के अच्छा नहीं करेंगे। हाशिम ज़रमीना को डर लग रहा था। अरे कुछ नहीं होता, हम भी ज़रूरतमंद हैं और वैसे भी हम इस दौलत के बदले एक यतीम का घर भी तो बसा रहे हैं ना, तो इसके एवज़ अगर कुछ ले लेंगे तो कुछ नहीं जाएगा। राबिया बोली तो ज़रमीना खामोश हो गई। अरे यशल को बहू बनाएगा कौन? अनम बोली, अरे मेरी भतीजी है, मैं उसे अपने मईस से ले लूँगी। राबे हे फौरा बोली, दौलत आने की अबतदा मेरे घर से ही होनी चाहिए क्योंकि मैं बड़ी हूँ तुम सबसे। राबिया ने फौरा जता के वाज़ेह किया कि वो बड़ी हैं। अरसलान जो उनके पास किसी काम से आया था उसने उनका लफ्ज़ लफ्ज़ सुना था। रात का तीसरा खा था। अली को किसी तौर करार नहीं था, पता नहीं कैसी होगी वो। इसके पेरेंट्स के इंतकाल की खबर मिली थी उसे, पर वो नहीं गया। वो इससे हर रिश्ता तोड़ आया था। उसे डर था कि अगर इस हालत में उसे डाल यखा तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, बेबस हो जाएगा उसे देखकर। बहुत चाहने के बावजूद वो ना गया। आज एक माह हो गया था उनके इंतकाल को।
इसका दिल बेचैन था। वो फिर से सोने की कोशिश करने लगा लेकिन बेसूद। उसने साइड टेबल पे पड़ा अपना सील उठाया और फ़ोन की गैलरी में गया। वो सारा दिन सोचता था कि वो उसे भूल जाएगा। वो अपने दोस्तों में ज़्यादा रहने लगा था, उनके साथ हंसता मुस्कुराता खुश नजर आने की कोशिश करता। इसने अपने आप को बेहद मसरूफ़ कर ली। वो अपने आप को एक लम्हा भी फ्री ना रहने देता। लेकिन उन सब के बावजूद जब वो रात को सोने के लिए लेटता तो एक बार ज़रूर अपने सील की गैलरी में जाता, जहाँ पे उसने उसकी बहुत सी यादें संभाली हुई थीं। वो चाहकर भी उन यादों को मिटा नहीं पाया था। ये यादें इसके जीने का असासा थीं। तब इसका दिल बेइख्तियार कहता था, तुम कुछ भी कर लो, वो तुम्हारे दिल में अपनी पूरी आबेवाताब के साथ मौजूद है। ते तुम्हारा दिल वीरान नहीं, तुम्हारा दिल अभी आबाद है। और इस बात पे हर बार की तरह वो सरझटक लेता था और अभी भी उसने ऐसा ही किया था। ओह माय गॉड, इतना बड़ा धोखा! ये लोग इतने बेहिस हैं कि भाई से ज़्यादा फ़िक्र इन्हें दौलत की है। नहीं, मैं और उन लोगों की ज़िंदगी बर्बाद होते नहीं देख सकता। मामा बाबा के बाद एक वही तो मेरे अपने हैं। मुझे हर हाल में इन्हें पर टिकट करना है। उस भाई नाम का मान मुझे ही रखना है। वो वहीं से पलटा था। आप ही होमवर्क करवा दे, मुस्तफ़ी ने इससे आके कहा। हूँ हाँ, जाओ ले आओ, करवा देती हूँ। वो चौनकी मुस्तफ़ी अपना बैग लेने चला गया। मामी भी अपने घर चली गई थी। कब तक रुकते वो भी, इन्हें भी तो अपना घर देखना था। अब वो तीनों इस बड़े से घर में अकेले होते थे। रात को सोते हुए भी मुस्तफ़ी को डर लगता। डर तो उसे भी लगता था पर वो जाहिर नहीं करती थी, क्योंकि अब इनकी ज़िंदगी ये ही थी। अब इन्हें अपनी ज़िंदगी से समझौता करना था। इसने सर झटका। इतने में मुस्तफ़ी भी अपना बैग ले आया। वो उसे होमवर्क करवाने लगी। मशल अपने रूम में थी। इतने में अरसलान भाई चले आए। अरसलान भाई आप? यशल चौनकी। हाँ बुढ़िया, तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। अच्छा रुके, मैं आपके लिए चाय बनवाती हूँ। वो उठने लगी तो वो बोले, नहीं गुड़िया, जल्दी में हूँ मैं, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। क्या बात है भाई? यशल बोली। है कुछ बात। वो मुस्तफ़ी के सामने बोलने से अवॉइड कर रहे थे। मुस्तफ़ी मशल आप ही को बोलो, वो आपका होमवर्क लड़ा देती है। यशल ने मुस्तफ़ी को वहाँ से उठाया। जी अब कहीं भाई, यशल बोली तो अरसलान ने सारी बात उसे बता दी। यशल तो हकाबका रह गई ये सुन के। अरसलान भाई, ये आपको कैसे पता चला? कुछ देर बाद वो बोली तो लहजे में दिख सा था। मैं आज किसी काम से वहां गया था तब सुना। यकीन नहीं आ रहा ना? मुझे भी नहीं आया था पर ऐसा ही है। मैं मैं मना कर दूं कि इन्हें ये शादी नहीं करूंगी। यशल की आवाज़ लड़खड़ाई। यशल देखो गुड़िया, हमारे पास कोई नहीं है जो हमारे हक में बोले। जो थे वो चले गए। इन्हें पता है अब तुम लोगों को पूछने वाला कोई नहीं है, तो वो अपन ये मर्जी भी कर जाएंगे। लोग बहुत बेहिस हैं यशल। तो मैं क्या करूं अरसलान भाई, मुझे समझ नहीं आ रही। वो रोने वाली हो रही थी। तुम लोग ऐसा करो, ये मुल्क छोड़ दो, अरसलान भाई बोले, और अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करो। यहाँ रहोगी तो यादें तुम लोगों को आगे बढ़ने नहीं देंगी। तुम्हारे पास अब सिर्फ ये दो तुम्हारे अपने बचे हैं, तुम उनके मुस्तकबिल का सोचो। यशल वापस उसे समझाने लगे।
पर हम जाएंगे कहाँ? यशल बोली, मेरा एक दोस्त है इसकाफ, ये पेरेंट्स हैं अमेरिका में, तुम उनके पास चली जाओ। वैसे भी मेरा दोस्त उनके साथ नहीं रहता है, कुछ दिन वहाँ रह लेना, मैं उनसे बात कर लूँगा, फिर जब घर का इंतज़ाम हो जाए तो अपने घर में शिफ्ट हो जाना। पर भाई एक अनजान मुल्क में वहाँ के लोग सब अजनबी सा होगा, हम कैसे? इस बे बात अधूरी छोड़ी। यशल, इस शनासा मुल्क के लोगों ने क्या दिया तुम्हें? कुछ नहीं ना, तो एक बार अनजान लोगों को भी आजमा लो। वो खामोश रही। मैं अंकल आंटी से बे अत कर लूँगा, अंकल डॉक्टर हैं वहाँ और आंटी एक स्टोर चलाती हैं, बहुत अच्छे हैं वो लोग, I am sure तुम्हें भी वो लोग पसंद आएंगे। अरसलान भाई उसे उन लोगों के बारे में बता रहे थे और वो सुन रही थी। उस वक्त वो कराची एयरपोर्ट पे खड़ी थी, हैशा हमेशा के लिए अपने मुल्क को खैराबाद कहने के लिए। आंखों से आंसू रवां थे। कितनी ही अच्छी बुरी यादें थीं यहाँ। माँ बाप बहन भाई की कब्रें थीं। वो था जिसे इसने खुद से ज़्यादा चाहा था, सब छोड़ के जा रही थी वो। अली के घर वाले सब इससे राब्ते में थे, पर एक वही था जो बेहिस बन गया था। यहाँ से जाते हुए तुमसे गुस्सा नहीं हूँ मैं, बस एक मायूसी सी है तुमसे कि तुम मुझे समझ ही नहीं पा, या शायद मैं ही नहीं समझ पाई तुम्हें। मोहब्बतें यूं ही परवान नहीं चढ़ती अली, भरोसा लेना पड़ता है, भरोसा देना पड़ता है। खैर अल्लाह हाफिज़, जाओ आज़ाद किया। वो सोचों के गर्दाब में गुम थी कि इसकी फ़्लाइट की अनाउंसमेंट हुई तो वो चौंकी। थोड़ी ही देर में वो अपनी ज़िंदगी का ये बाब बंद करके चली गई थी। जहाज़ लैंड कर चुका था। जाओ आज़ाद किया तुमको, अपनी यादों से, अपनी बातों से, अपनी आंखों से, अपने ख्वाबों से, अपनी सोचों से, अपने जज्बों से। सुनो, आज़ाद हो तुम अब। सुनो, खुश ही रहना तुम अब। सुनो, ये दावा तो नहीं, लेकिन तुम्हें मैं याद आऊंगी कि शायद फिर रलाऊंगी, लेकिन परेशान मत होना। जो मेरा ख्याल आए तो इसे बेदर्दी से झटक देना कि शायद इतना हक भी नहीं है तुम पे। अब सुनो, आज़ाद हो तुम अब। सुनो, तुम खुश ही रहना अब। यहाँ से इसकी ज़िंदगी का नया बाबा खिला। इन्हें यहाँ आए एक हफ्ता हुआ था, उनका बिल्कुल दिल नहीं लग रहा था। नई नई जगह थी, नए नए लोग। खैर, आंटी हलीमा बहुत अच्छी खातून थी, वो उनका बहुत ध्यान रख रही थी। कभी कभी वो कहती कि मुझे ऐसा लगता है मेरे खामोश घर में जैसे फिर से रौनक आ गई है। उनकी पर शफ़क़त तबीयत की वजह से वो लोग उनसे जल्दी घुल मिल गए। इस दिन यशल उनके साथ किचन में काम करवा रही थी कि वो बोली, तुम इतनी तब क्यों रहती हो, हालांकि तुम्हारे भाई बहन तुम्हारे बरकस फिर भी बोलते हैं। आंटी सच बताऊं तो मेरा दिल ही नहीं चाहता अब बोलने को, कुछ बचा ही नहीं है मेरे पास खुश होने को या बोलने को, सब तो खो बैठी हूँ मैं। वो दिख से बोली, नहीं बेटा ऐसा नहीं कहते, ये तो सरासर नाशुक्री में काउंट हो जाता है। जब हम सब खो देते हैं ना तब भी हमारे पास एक चीज़ होती है, वो है उम्मीद। जब तक हमें उम्मीद की किरण है हम तब तक जिंदा हैं। हमारी ज़िंदगी इस एक उम्मीद पे तो डिपेंड करती है।
उम्मीद के बगैर जीना तो मौत के बराबर है बेटे, वो उसे अपने परशफ़क़त अंदाज में समझाने लगी। तो फिर आंटी मेरे अंदर तो उम्मीद की कोई किरण है ही नहीं। तो क्या मैं? इसने बात अधूरी छोड़ दी। बिल्कुल नहीं। कौन कहता है कि तुम में उम्मीद की किरण नहीं है? तुम इस उम्मीद के सहारे ही तो यहाँ आई हो कि अपनी ज़िंदगी फिर से शुरू करोगी। बताओ क्या ऐसा नहीं है? वो खामोश रही, फिर बोली, आंटी मैं उम्मीद पे नहीं, लोगों लोगों के रवैयों से हार के आई हूँ। मजबूर थी मैं। वो अफसुर्दा हुई। हो नहीं, तुम हार के नहीं आए, तुम लोगों के तल खिर रवैयों की वजह से आई हो। और अगर तुम्हें लगता है कि तुम उनसे हार के आई हो तो समझ लो कोई जीत नहीं सकता जब तक हारने वाले पैदा नहीं होते। जिंदगी में हार जीत तो चलती ही रहती है और फिर हार इतनी भी बुरी चीज़ नहीं है। ये फिर से हमें उठने में और फिर से कुछ करने और बेहतर करने की हिम्मत देती है। यशल बेटा, हर हाल में अल्लाह की उस पाक ज़ात का शुक्र करो कि इतने बुरे हालात में भी उसने तुम्हें अकेला नहीं छोड़ा। जी आंटी, आप ठीक कहती हैं, वो बोली। हम मम गुड। और सुनो, मेरे साथ कल मेरे स्टोर पे चलोगी? वैसे भी तुम घर पे रह के बोर हो जाओगी और फजूल की सोचें तुम्हारे जहन में आएंगी। तुम मेरे पास जॉब कर लो, वैसे भी मुझे ज़रूरत है, उसके लिए मैं तुम्हें सैलरी भी दूंगी। तुम अपने पेरेंट्स के पैसों से घर खरीद ही रही हो, पर उसे चलाना अपने पैसों से। इन पैसों को बचाओ और अपनी और अपने बहन भाई की पढ़ाई में लगाओ। इन्हें अपने पैरों पे खड़ा करो और हाँ, अपनी पढ़ाई दोबारा स्टार्ट करो। जी आंटी, वो मुस्कुराई। तो फिर कल से तैयार रहना। अलिफ वकै ओके। जिंदगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाया जाता है, कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। ये यशल वालों के जाने के एक दिन बाद की बात है। राबिया, हाशिम, अहमद और अनम आज यशल वालों के घर पे आए। सोचा था आज यशल को कन्विंस कर लेंगे शादी पे पर पर जब गेट के पास आए तो बड़े से ताले ने अलिफनत का मुंह चुड़ा। ये लोग कहाँ गए? अहमद बोले, अरे किसी से पता तो करो हैं कहाँ ये बचे। राबिया बोली। अहमद ने सर हिलाया और पास से गुजरते एक आदमी से पूछा, भाई ये लोग कहाँ गए हैं, घर बंद है। अरे ये लोग तो कल ही अमेरिका चल ये गए और वही शिफ्ट हो गए हैं। अकेले तो थे बेचारे, अच्छा है अपनी ज़िंदगी फिर से शुरू करेंगे, वो बता के चला गया। वो लोग तिलमिलाते घर वापस आ गए। गज़ब खुदा का, कैसे आवारा बच्चे निकले, माँ बाप की कब्र की मिट्टी तक खुश्क ना हो ने दी इन्होंने और निकल पड़े सैर सपाटों पे। वो घर आते ही शुरू हो गईं। सही कह रही हैं आपा, इन्होंने तो बताना भी ज़रूरी नहीं समझा हमें। अनम बोली, अरे आप लोग तो सगे चाचा फपूं थे, पर आजकल के बच्चे रिश्तों को क्या समझी। बड़ी अच्छी तरबियत की है वकार ने अपने बच्चों की। होनहा, बड़ा फ़ख्र था उसे अपने बच्चों पे। हाशिम बोले, जब देखो अपनी औलाद की तारीफ़ों के पल बांधता रहता था। होनहा होता अभी जिंदा तो बताती मैं उसे कि इसके बच्चे कैसे मुंह जोर हो गए हैं। राबिया का गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था।
हाय मेरी करोड़ों की दौलत, ये बदबख्त बच्चे ले गए। राबिया अपना सर पकड़ के अफसोस से बोली जैसे उनकी दौलत पे डाका डल गया हो। अब बस भी काफ रदे आपा, आप भी जानती हैं कि वो दौलत तो बस आपके ख्वाबों तक आपकी थी, अब तो आंखें खोल लें, अहमद ने कहा तो वो इन्हें घूर के रह गईं। सब शाम की चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे, साथ साथ हल्की फुल्की गपशप चल रही थी। पंद्रह दिन हो गए थे इन्हें मशल और मुस्तफ़ी ने अपनी पढ़ाई फिर से स्टार्ट कर दी थी। सिर्फ यशल ही थी जो पढ़ाई छोड़े जॉब करने में मसरूफ़ थी। इन्होंने अपना एक छोटा सा घर ले लिया था, कल इन्होंने वहां शिफ्ट हो जाना था। बेटा आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? जहांजेब अंकल ने चाय पीते हुए पूछा। वो ज़्यादातर अपने अपनी ड्यूटी पे हॉस्पिटल होते थे, बहुत कम शाम में चाय पे साथ होते। अंकल मैंने एफएससी किया है और उसी साल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था, ला कर रही थी मैं, वो बताने लगी। तो अब क्या इरादा है? इन्होंने पूछा। अभी तक कुछ सोचा नहीं है अंकल, वो बोली। तो बेटा सोचो, ये जॉब तो आर्जी सी है। जी अंकल, वो बोली। आपने एफएससी किस सब्जेक्ट में किया है? अंकल प्री मेडिकल में। मुमम गुड, तो फिर आप ला पढ़ के क्या करोगी, आपकी जगह तो मेडिकल लाइन है। जी अंकल, बट मुझे शौक था इसलिए। बेटा ला की तो आजकल ज़्यादा वैल्यू नहीं है, आप एम बी बी एस करो, इससे आपका मुस्तकबिल सुनूर जाएगा। आप तो माशाअल्लाह ज़हीन भी लगती हो, आपका तो इजीली एडमिशन you जाएगा। और रही जॉब तो वो तो आप शाम में भी कर सकती हैं। आप क्या कहती हैं? बिल्कुल ठीक कहा आपने। ये यशल आप एम बी बी एस की तैयारी करो बेटा, इन्होंने कहा। पता नहीं क्यों वो चाह के भी अलिफनक की बात टाल नहीं सकती थी। ठीक है आंटी। यशल जा चुकी थी, उसे पता चला तो उसे शाकिर लगा। वो चली गई, क्या अब वो उसे कभी देख पाएगा? इसके रग वाओ पे में उदासी उतरने लगी। अफअफ में फिर इसे सोच रहा हूँ, इसने सर झटका पर दिल की हालत वही रही। तो ये तय था उनका बिछड़ना, तो वो मेरे दिल में आई ही क्यों? वो अपने आप से बोला और सर को अपने हाथों में गिरा लिया। यार फरीदा आथे की वसना जथे यार नज़र ही ना आवे। वो तो अब बिल्कुल नॉर्मल रहने की कोशिश कर रहा था, फिर इसके जाने का दिख क्यों? इन दिनों वो बहुत डिस्टर्ब था। लैला जब देखो उसके आस पे इस मंडलाती रहती, ऊपरी ऊपरी सही पर इसकी दिलजोई करती। कभी इस पे वो चीखता, कभी डांटता, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसने ये भी छोड़ दिया और खामोश रहने लगा। अब वो लैला को कुछ ना कहता और यही बात लैला के लिए खुशाइंद बात थी। डूबते को तो तनके का सहारा काफ़ी होता है, लैला इसे वही तनका लगती, इस बात से बेखबर के इसकी दुनिया तबाह करने वाली वही है। वो ज़्यादा से ज़्यादा लैला के साथ रहने लगा। लैला अपनी बातों से इसका अलिफ जहन कुछ देर को बटा देती थी, पर एक खालीपन फिर भी उसके दिल में रहता। मेरा लहजा, मेरी बातें बहुत ही आम है, लेकिन मैं जज्बे पाक रखती हूँ, मोहब्बत ख़ास रखती हूँ। वो डायरी लिख रही ही थी, पता नहीं क्यों कि आज अली उसे बहुत याद आ रहा था। किससे शेयर करती अपनी फीलिंग्स। अली आप कहते हो कि मैं भूल जाऊं आपको, कैसे भूल जाऊं अली? आपने तो अपनी मोहब्बत ही नहीं डाली मेरे दिल में, बल्कि आपकी आदत तक हो गई है मुझे। मैं तो बहुत ईमानदारी से आपकी तरफ बढ़ी थी, फिर आपको कहाँ मेरी मोहब्बत में बेईमानी का अंसर नज़र आ गया। इसकी आंखें आज फिर नम हुईं।
इतनी जल्दी भुला दिया मुझे अली आपने। कोई तुमसे पूछे कौन हूँ मैं, तुम कह देना कोई ख़ास नहीं। एक दोस्त है कच्चा पका सा, एक झूठ है आधा सच्चा सा, एक ख्वाब अधूरा पूरा सा, एक फूल है रोखा सूखा सा, एक सपना है बिन सोचा सा, एक अपना है अनदेखा सा, एक रिश्ता है अनजाना सा, हकीकत में अफसाना सा, कुछ पागल सा दीदा सा, बस एक बहाना अच्छा सा। जीवन का ऐसा साथी है जो दूर हो तो कुछ पास नहीं। कोई तुमसे पूछे कौन हूँ मैं, तुम कह देना कुछ खास नहीं। इसने डायरी लिखी और बंद कर दी। दिन यूं ही तेज़ी से गुजरते रहे। इसका एम बी बी एस में एडमिशन हो गया था और इसने अपने आप को पढ़ाई में मसरूफ़ कर ली था, इसलिए बहन भाई भी तालीम हासिल कर रहे थे और ये सब अरसलान भाई की बदौलत ही था जिन हमने सख्त वक्तों में भी उनका साथ नहीं छोड़ा और भाई बिन के दिखाया। वो अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे निकल गई थी, पर अब भी वो उसे भुलाने में नाकाम थी। दिन तो जैसे तैसे गुजर जाता, पर जब शाम के साए गहरे होने लाम गते तो इसकी याद का पंछी उसके दिल में डेरा डाल लेता, जिससे वो चाह के भी निकल ना पाती। लोग उसे खुश मिजाज कहते थे, पर अंदर का हाल सिर्फ वही जानता है जिस पे खाला हो। लोग खुश मिजाज कहते हैं मुझे, मैंने अक्सर खुद को उदास पाया है। दिन गुजरते रहे। वो एम बी बी एस के फोर्थ ईयर में थी, मशल एम बैचलर ऑफ आर्ट्स कर रही थी और मुस्तफ़ी फर्स्ट ईयर पर इंजीनियरिंग कर रहा था। जब अचानक मुस्तफ़ी के कहने पर उनका पाकिस्तान जाने का प्रोग्राम बना। मामा बाबा की कब्र पे बहुत साल हो गए थे वो नहीं गए थे, अब वो जाना चाहते थे। और फिर वो दिन भी आ पहुंचा जब इन्होंने पाकिस्तान की सरजमीन पे कदम रखा। बहुत सी तल्ख यादें इसके जहन में या ताज़ा हुए, पर उसके बरअक्स मशल और मुस्तफ़ी बेहद खुश थे। जब इन्होंने अपने घर में कदम रखा तो एक सुकून सा इन्हें महसूस हुआ। वाकई अपना घर अपना होता है और जो अपनायत और सुकून अपने घर में महसूस होता है वो और कहीं नहीं होता। वो गेट उबूर कर चुके थे। एक बार वहीं खड़े हो के अपने खामोश घर को देखा जहां कभी उन बहन भाई की हंसी गूंजती थी, जिसमें मामा बाबा की हंसी की आवाज़ भी शामिल होती थी। आज भी वो वैसा ही था, पर अब की बार वो घर खामोश था। वहाँ कोई बोलने वाला नहीं था, कोई हंसने वाला नहीं था। इन तीनों की ही आंखें नम थीं। वो चलते चलते घर के अंदर आ गए। अरसलान भाई उनसे मिलने आए थे, फिर कुछ देर बाद चले गए। दूसरे दिन वो लोग अपने मामा बाबा की कब्र पे गए। वहां पर वो फिर बच्चों की तरह बेतहाशा रोए थे। जख्म फिर से अधड़ने लगे थे। कितने खुशबाश रह रहे थे वो लोग और फिर एकदम कैसे अचानक उन पे क़यामत टूटी थी, ये सिर्फ वही जानते थे। मुस्तफ़ी उनमें सबसे छोटा था, हद से ज़्यादा हस्सास। वो वहां बैठ के इतना रोया कि उसे संभालना मुश्किल हो गया। बहुत देर तक वहां बैठे रहने के बाद वो लौबे दिल्ली से घर आए कि बहरहाल इन्हें जाना ही था। अगले दिन अरसलान भाई उसे अपने हॉस्पिटल ले आए थे। वो डॉक्टर थे, वो उनका हॉस्पिटल देख रही थी और अरसलान भाई से बातें भी कर रही थी कि कोई इन्हें बुलाने आ गया। सर एक इमरजेंसी केस है, आपको डॉक्टर खलील बुला रहे हैं, आपकी हेल्प चाहिए। ओके मैं आता हूँ, इन्होंने कहा। सूरी गुड़िया में थोड़ी देर तक आता हूँ, अगर मूड है तो हॉस्पिटल देख लो, अगर बोर हो रही हो तो घर चली जाओ। बेशक वो बोले, नहीं अब आई हूँ तो हॉस्पिटल देख के ही जाऊंगी, आप अपनी ड्यूटी करें। बेशक वो मुस्कुराई तो वो ओके कहकर चले गए।
वो कॉरिडोर में खड़ी थी जहाँ पे लाइन में लेबस बनी हुई थी। वो और आगे आई तो उसकी नज़र अली की अम्मी पे पड़ी, साथ में शफक आपी थी। इसके कदम खुद ब खुद उनकी तरफ बढ़े। उनके पास पहुंच के उसने इन्हें सलाम किया। अरे यशल तुम? इन्होंने फौरा उसे गले लगाया। हाय मेरी बच्ची आ गई, कैसी है? वो बोली, आंटी ठीक हूँ, आप दोनों कैसी हैं? वो उनसे हाल चाल पूछने लगी। यशल इतने साल बाद पाकिस्तान की याद आई तुम्हें? आप ही बोली। आप ही याद तो रोज़ आती है, पर यहाँ आने का मेन मकसद ये था कि मामा बाबा की कब्र पे जाना था, बहुत साल हो गए हैं ना। बहुत अच्छा किया बेटा, आंटी बोली। आप खैरियत से आए यहाँ? हाँ सब खैरियत है, वो बस चेकअप करवाने आई थी अपना, आप ही बोली। चेकअप क्यों किया हवा आप ही आपको? वो फ़क्रमंदी से बोली। अरे जन्नत का भाई या बहन आने वाली है तो उसी सिलसिले में आई थी। ओह मुबारक हो, बहुत बहुत। वो हकीकत खुश हुई थी। खैर मुबारक। अच्छा सुनो, कल जन्नत अली की भांजी की बर्थडे है, तुमने आना है हर हाल में। इन्होंने फौरा उसे इनवाइट किया। आप ही में नहीं आ सकूँगी, परसों फ्लाइट है मेरी, मैं वापस जा रही हूँ। परसों फ्लाइट है ना, कल तो नहीं, पर पैकिंग तो रात को करनी होगी ना। मैं कुछ नहीं सुन रही यशल, बस आना है तुमने। वो बजिद थी, यशल को मानते ही बनी। ओके आप ही। काफ़ी अरसा बीत गया, जाने अब वो कैसा होगा। वक्त की सारी कड़वी बातें चुपके चुपके सहता होगा। अब भी भीगी बारिश में वो बिन छतरी के चलता होगा। मुझसे बिछड़े अरसा बीता, अब वो किससे लड़ता होगा। अच्छा था जो साथ ही रहते। बाद में इसने सोचा होगा, अपने दिल की सारी बातें खुद से खुद ही कहता होगा। काफ़ी अरसा बीत गया है, न जाने वो कैसा होगा। इसने डायरी लिख के बंद की और चेयर की पुश्त से टेक लगा लिया और आंखें बंद कर लीं। एक बेचैनी सी थी इसके अंदर, पता नहीं इतने सालों बाद में उसे याद भी होने या पता नहीं मुझे देख के कैसे रिएक्ट करे, और अगर मैं इसके सामने कमज़ोर पड़ गई तो। नहीं नहीं, उसने आंखें खोलें। बहुत मुश्किल से संभाला है अपने आप को, फिर से बिखरने नहीं दे सकती, उसने दिल में सोचा। वो सोचों में गुम बैठी थी कि मशल चली आई। आप ही मैं अपनी फ्रेंडस की तरफ जा रही हूँ, आज गेट टू गेदर पार्टी रखी है हम फ्रेंडस ने। ठीक है पर टाइम से आ जाना। ओके जी आप ही, आप अपनी फ्रेंडस से नहीं मिलेंगी। मुस्तफ़ी को देखें यहाँ हमको भोला बैठा है। हम कल जाऊंगी मैं। अच्छा है ना, इसे भी इंजॉय करने दो। ओके आप ही मैं जाती हूँ, बाय कहकर वो चली गई। अली के घर वालों ने बहुत गर्म जोशी से उसका वेलकम किया। अली उसे कहीं नज़र ना आया था। हैदर ने उसे फ़ोन पे बताया था कि इसने लाहौर में ही जॉब स्टार्ट कर दी है। वो बैठी थी कि फातिमा आके बोली, ओह यशल आपी, मुझे इतनी खुशी हो रही है आपके आने की। अब तो आप नहीं जाओगी ना? ये आप लोगों की मोहब्बत है फातिमा, पर मैं हमेशा के लिए नहीं आई, कल मेरी फ़्लाइट है, मैं वापस चली जाऊंगी। यशल ने बताया तो वो अफरदा हो गई। अरे यार उदास ना हो, अभी तो हूँ ना तुम्हारे पास। वो उसका मूड ठीक करने को बोली तो वो मुस्कुराई।
इतने में शहला भाभी और लैला भी चली आईं और यशल को देख के बदमज़ा हुई। अफफ आपी ये क्यों आ गए कसम से जा रे लगती है ये लड़की मुझे, लैला नफरत से बोली। मुझे तो जैसे बहुत शहद लगती है ना, शहला बोली। आ गई मेरे अली पे फिर से डोरे डालने होनहा। तुम मेरी बात सुनो, सारा टाइम तुम अली के साथ साथ रहना, ज़रा तन्हाई का वक्फा न छोड़ना इनके दरमियान। हम समझ गई आपी, वो बोली। आओ इस आफत की परकाला से मिल के आते हैं, वो बोली तो लैला ने भी तकलीद की। दोनों यशल से मिली। यशल फिर आंटी के पास बैठ गई। हैदर ये अली कहाँ गुम है? फातिमा बोली। ऐन लिया नहीं अभी तक, लैला यशल के साने बिन के बोली। देखो ज़रा शाम में फ़ोन किया था मैंने कि जल्दी घर आ जाना आप, और अभी तक नहीं आए। यशल ऐसी बिन गई जैसे सुन ही ना रही हो। शहला भाभी ने इसका सुकून देखा तो बोली, अरे यशल तुम्हें अहम बात तो बताना ही भूल गए हम। तुम्हें मालूम है लैला और अली की पिछले दिनों मंगनी हो गई है। यशल को एकदम झटका लगा। लैला को देखा जो मुस्कुरा रही थी। यशल का रंग फीका पड़ने लगा। शहला ने बहुत मज़े से इसके तासुरात देखे। आंटी ने भी पल्लू बदला। एकदम सब इससे नजरें चराने लगे थे। वो सब इससे कांटेक्ट में थे, पर अली की मंगनी का तो किसी ने जिक्र ही नहीं किया था, यानी उसे लालम रखा गया था। वो जब्त करके बोली, मुबारक हो लैला। खैर मुबारक, वो मुस्कुराई। अब आया ना मज़ा। इतने में अली भी आ गया। लैला फौरा उसकी तरफ बढ़ी। यशल ने सिर्फ एक नज़र उसे देखा और फिर रुख फेर लिया। वो उन बीते सालों में और हैंडसम हो गया था। वो लैला से मुस्कुरा के कोई बात कर रहा था। उसने अभी तक यशल को नहीं देखा था। यूं ही बातें करते करते इसकी नज़र यशल पे पड़ी तो फिर पलटने से इनकारी हो गई। क्या ये सच में यशल थी या उसका वहम जो कई साल से उसे होता आ रहा था? नहीं, ये उसकी यशल ही थी। वो तेज़ी से आगे बढ़ा के लैला ने इसका हाथ पकड़ लिया। मत भूलो अली, तुम मंगेतर हो मेरे, यशल तुम्हारी कुछ नहीं लगती। इसके कदम थम गए। यशल अपने आप को कंटर करती रही। इस से वहां बैठा ही नहीं जा रहा था। ना जाने क्यों इतना रोना आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे इसका दिल बंद हो गया है, लेकिन इसके बावजूद उसने अपने होंठों पे मुस्कुराहट का पहरा बैठा ली था। जन्नत की बर्थडे सेलिब्रेट ये वही अली बहुत बेताब था इससे बात करने के लिए। दिल चाह रहा था सब भला दे और इसके पास चला जाए, पर लैला इसके साथ साय की तरह चुपकी हुई थी। केक कटने के फौरा बाद यशल सबसे माजरत करती उठ गई कि अब बैठ ना मुहाल था। सबने रोका भी, मगर वो पैकिंग का बहाना करती उठ गई। अली को लगा जैसे इसकी दुनिया ही ख़त्म हो रही हो। वो एक बार फिर दूर जा रही थी। वो अपने रूम में चला गया। वो जा चुकी थी अपने घर। वो वहां बैठ के क्या करता? तुम्हें ऐसे जाने नहीं देना चाहिए था, दिल ने कहा। उसने हर बार की तरह सर झटका। बड़े सुकून से रुखसत तो कर दी उसको। फिर इसके बाद मोहब्बत ने इंतहा कर दी। इस दिन फिर से वो पहले वाली यशल बिन के बेतहाशा रोई थी। वो रोना नहीं चाहती थी, पर आंसू खुद ब खुद बहे चले जा रहे थे। वो बार आंसुओं को साफ करती पर फिर भी नाकाम रहती। बाथरूम में जाके मुंह पे पानी के छींटे मारे पर कोई असर न हुआ। वो बिखरती चली गई। कौन किसका साथी है? हम तो गम की मंजिल हैं। पहले भी अकेले थे, आज भी अकेले हैं। इसके जख्मों से खून रसने लगा था। ज़ाहिरी जख्मों की तो चलो बैंडेज हो ही जाती है, पर जो बातिनी जख्म हूँ उनकी बैंडेज कैसे होगी? वो ते वो वक्त के साथ साथ ही ठीक होते हैं, उनकी सबसे बड़ी बैंडेज वक्त है। नहीं तुमसे कोई शिकायत, बस इतनी इल्तिजा है, जो हाल कर गए हो वो कभी देखने मत आना। वो सारी रात रोती रही थी। आज उनकी फ़्लाइट थी। फजर की अजान पे इसकी आंख खुली तो नमाज पढ़ने के लिए उठी। नमाज के बाद उसने अपने सुकून की दुआ मांगी और जाए नमाज समेटी। इसके पास कोई नहीं था जिससे वो शिकवा करती, गिला करती, अपने दिल की बात करती। इस मामले में वो बेहे दाल गरीब थी कि इसके पास कोई ऐसा इंसान नहीं था जिससे अपने दुख सुख शेयर करती। उसके दिल में एक हसरत सी थी कि काश कोई होता जो इसकी सुनता, अपनी सुनाता। समझाने वाले बहुत थे, वो उनकी सुनती भी थी पर अपनी काफ से सुनाती। पहले मामा से शेयर करती थी, वो चली गई। फिर अरसलान भाई, वो भी अपनी लाइफ मान मसरूफ़ थे, इन्हें बार बार तंग करना अच्छा भी नहीं लगता था। वो चाहती थी कि कोई हो कि जिसके साथ वो बहुत सारा हंसे, बहुत सारा रोए, पर ऐसा इसके पास कोई था ही नहीं। ना शिकायतें ना गिला करे। कोई ऐसा शख्स हुआ करे जो मेरे लिए ही हुआ करे, मुझ ही से बातें किया करे। कभी रोए जाए वो बेपनाह, कभी बेतहाशा उदास हो, कभी चुपके चुपके दबे कदम मेरे पीछे आके हंसा करे। मैजन तवील सफ़र में हूँ मगर मेरी वापसी की दुआ करे। इसने पलट के एक बार अपने घर को नज़र भर के देखा। आज वो लोग वापस जा रहे थे। वो घर एक बार फिर से वीरान होने जा रहा था। इसके मकीन जो कभी वहाँ इस घर में रहा करते थे वो इस घर को अकेला छोड़ के जा रहे थे। इन्होंने गेट उबूर किया और उसे ताला लगा दिया। कुछ देर बाद वो लोग कराची एयरपोर्ट पे मौजूद थे। यशल को इस शहर और यस शहर के रहने वालों से घबराहट हो रही थी। वो जल्द से जल्द यहाँ से जाना चाहती थी। वो अली के घर वालों से नाराज़ थी क्योंकि वो हर रोज़ उनसे बात करती थी, पर इन्होंने एक बार भी अली और लैला की मंगनी का जिक्र नहीं किया था। कुछ ही देर में फ़्लाइट की अनाउंसमेंट हुई तो वो लोग उठे। वो वापस जा रही थी कभी ना आने के लिए, पर वो नहीं जानती थी कि वो बहुत जल्द यहाँ वापस आने वाली है क्योंकि इसे वापस आना ही था। इंसान कैसा होता है ना, अपनी किस्मत से मायूस हो के अल्लाह को भूल जाता है और दुनिया में गुम होने की कोशिश करता है, पर जब वो ही दुनिया उसे ठुकरा देती है तो वो दोबारा अल्लाह का दर खटखटाता है और अल्लाह उसे खाली हाथ नहीं लौटाता, कभी मायूस नहीं करता। तीन दिन हो गए थे, यशल किसी भी फ़ोन नहीं उठा रही थी, ना हैदर अली, ना फातिमा की, ना शफ़क़ आपी की। अभी भी इसका सील मुसलसल बज रहा था और वो कब से कब से इग्नोर कर रही थी। दिल ही नहीं था काफ सी से बात करने का, लेकिन फिर कुछ सोच के उसने फ़ौरन रिसीव किया। हेलो यशल, फ़ोन क्यों रिसीव नहीं कर रही थी? किया बहुत नाराज़ हो? वो बोली। आपके मेरी नाराज़ी की फ़िक्र है? वो बोली। क्यों नहीं है मेरी जान, तुम तो अपनी हो हमारी। शफ़क़ आपी बोली। अपनी होती तो आप आज मुझसे ये बात छुपाती। यशल तमहीन दिख होता इसलिए हमने तुम्हें नहीं बताया। सूरी यशल। वो खामोश रही। यशल जानना चाहोगी कि इसने मंगनी क्यों की लैला से। यशल तब भी कुछ ना बोली। तुम्हारे जाने के बाद वो बिल्कुल टूट गया था, बिखर गया था। इन्हीं दिनों लैला इसके साथ रहने लगी।
फिर लैला की अम्मी के तौसत से फातिमा का रिश्ता आया ना करने की गुंजाइश ही नहीं थी तो हाँ कर दी गई। रिश्ता पका हो ने के एक साल बाद लैला की अम्मी ने हमारी अम्मी को फ़ोन किया और कहा कि अली और लैला एक दूसरे को पसंद करते हैं, तो आप अली से मेरी लैला को ले लो। अम्मी ने कहा भी कि अली रजामंद नहीं है, पर वो बजिद हो गई और अम्मी को बोली कि उछलो इस बारे में, वरना फातिमा का रिश्ता भी मैंने ही कराया है, पर इस रिश्ते की ख़त्म करने की जिम्मेदार आप लोग होंगे। तुम तो जानती हो ना। अम्मी को फ़ौरन ब्लैक मेलिंग में आ गई। हमने बहुत समझाया पर रे भाभी ने हंगामा डाल दिया। रकस रोज़ वो झगड़े करने लगी। भाभी को तो तुम जानती ही हो, जब जब तुम आई उनके चेहरे के जाविये बिगड़ जाते थे। अम्मी ने घबरा के अली की बहुत मिन्नत समाजित के कस्म वास्ते दिए तब के वो माना है, वरना उसके दिल में लैला की कोई गुंजाइश नहीं है। उसके दिल में आज भी तुम हो यशल, बस एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है तुम दोनों के बीच में। यशल ने गहरा सांस लिया, फिर बोली, कोई बात नहीं, जो चीज़ मेरे नसीब में नहीं नून होना वो मुझे नहीं मिल सकती। शायद अली और मेरा बिछड़ना ही कदम था और अली की किस्मत में लैला का आना। अगर इसमें ही अल्लाह की रज़ा है तो मैं अल्लाह की रज़ा में खुश हूँ। बस दिख इतना है कि अली ने मेरा एक बार भी एतबार नहीं किया। मैं उसे सब सच बता चुकी थी, इसके बावजूद भी ऐसी मोहब्बत का फ़ायदा किया जिसमें एतबार ना हो। ठीक कह रही हो यशल, वाकई अली की गलती है, पर जान आदमी आदमी ही होता है। वो अपनी औरत पे लगी एक ज़रा सी तहम्मत बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो पिक्स अली को जा तरह दिखाई गई, अच्छे से अच्छे आदमी का दिमाग घूम जाए लाम। बस आप ही में खाला बातों को दोहराना नहीं चाहती, जब होना था वो हो गया, मुझे किसी से शिकायत नहीं, सिर्फ अली के रवैये ने तकलीफ दी मुझे। उसकी आवाज़ भराई में बिजी हूँ, आप ही बाद में कॉल करती हूँ, कहकर उसने फ़ोन रख दिया। दिन यूं हज पर लगाते उड़ गए। यशल M B B S complete गया था और वो अब जहानजेब अंकल के साथ उन के हॉस्पिटल में जॉब कर रही थी। मशल का एम बी हो गया था और मुस्तफ़ी इंजीनियरिंग कर रहा था। वो बहुत काबिल डॉक्टर थी, अपना काम जिम्मेदारी से करती। हैदर से उसे पता चला था कि अली ने अब अपनी कंपनी खड़ी की है, बहुत तरफ ये कर रहा है। वो यशल इसके लिए दिल से खुश थी और इस खुशी में उसने अपनी सैलरी और कुछ अपने अकाउंट से पैसे निकलवा के उसके लिए एक छोटा सा अली पैलेस बनवाया जो बेहद खूबसूरत था। ये इसके लिए एक मोहब्बत भरा गिफ्ट था। आज फातिमा के ससुरालियों ने दावत पे आना था, सब तैयारी में लगे हुए थे। कब हैदर का सील बजा। हैदर, हैदर बेटा फ़ोन देखो अपना। फ़ोन मुसलसल बज रहा था, तभी वो बोली, अम्मी हैदर तो घर पे नहीं है। फातिमा बोली, तो बेटा तुम उठा लो, क्या पता किसी को ज़रूरी काम हो, बता दो उसे। जी अम्मी। उसने फ़ोन रिसीव किया। हेलो जी, ये हैदर का नंबर है। हाँ जी, आप कौन? जी इन एक अजीज़ का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो गया है, मैंने हॉस्पिटल पहुंचा दिया है इन्हें। कौन अजीज़? वो काम पी, उनके एन आई से पे तो अली जुल्फ़िकार लिखा है, बहुत सरिया हालत है उनकी। एकदम आके हाथ से फ़ोन छूट के गिरा।
अरे क्या गिरा है फातिमा? अम्मी की आवाज़ आई। फातिमा का का फ़ोन था। उनकी फिर आवाज़ आई, का भी कुछ ना बोली। फातिमा बता भी, वो इसके इस चली आए। इतने में हैदर भी आ गया। उम, अम्मी वो वो, मेरा दिल घबरा रहा है फातिमा बता भी। क्या हवा है फातिमा? हैदर ने भी पूछा। अली, भाई का एक्सीडेंट ये सुनना था कि अम्मी बेहोश होके गिरी। अम्मी, ये संभालें वो अम्मी की तरफ बढ़ा। का ने बताया तुम्हें? भाभी फ़क्रमंदी से पूछा। फ़ोन आया था उसने सहल की तरफ इशारा किया। हैदर ने फ़ोन उठाया। भाभी आप अम्मी को संभाले लैला तुम उम भाई को कॉल करो जल्दी। वो मोबाइल उठाता जल्दी से वही नंबर डायल करता घर से निकला था। आज यशल ने सोचा फातिमा को कॉल करे। उसने कॉल की बट इसका नंबर बंद था। फिर शफक को किया, उनका नंबर भी बंद। फिर इसने हैदर को किया, ना जाने दिल क्यों घबरा रहा था, कभी ऐसा नहीं हुआ था कि उनके नंबर बंद हों। हैदर ने कॉल रिसीव की तो वो बोली, हैदर क्या हो गया पे फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे तुम लोग? आप ही अली भाई का एक्सीडेंट हो गया है, उनकी हालत सीरियस है, हम हॉस्पिटल में हैं, वो बता रहा था। और यशल को एकदम शाकिर लगा, उसे लगा जैसे इसकी जान ही निकल गई हो। आप ही डॉक्टर्स भी अपना काम सही से नहीं कर रहे हैं, उनकी हालत ख़तरे में है, वो रो दिया था। अलिफ रो तो वो भर रही थी, फिर जब्त करके बोली, हैदर हैदर संभालो खुद को, अली को कुछ नहीं होगा, आ रही हूँ मैं। वो उसे तसल्लियाँ दे रही थी, हालांकि उसे खुद अब तसलियों की ज़रूरत थी। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि वो कब थी पाकिस्तान आएगी और वो भी उन हालात में, पर इसे नहीं पता था अब जब वो जा रही है तो अब वहाँ से आ ही पाएगी, चाह के भी दूर नहीं जा सकेगी, कोई दूर जाने ही नहीं देगा। वो पाकिस्तान आ चुकी थी और आते हैं ये अली का केस उसने संभाल लिया था। अली की हालत देख के इसका दिल कट रहा था, वो उसे जल्द से जल्द सेहतयाब देखना चाहती थी। डॉक्टर्स वाकई सुस्त रवी से काम कर रहे थे का इन्हें देख के यशल को गुस्सा ही आ रहा था। सबसे पे हले तो उसने उनकी तबीयत साफ की भड़ास तो निकालनी थी ना, अब जैसे भी जहां भी निकलती। उफ, ये मोहब्बत के सताए हुए लोग अपना गुस्सा हमेशा इधर इधर निकालते हैं। डॉक्टर्स ने जैसे ही देखा कि बाहर की स्पेशलिस्ट आई है, उन के काम में तेज़ी आ गई। अब अली की केयर सही तरह से हो रही थी। अली आईसीयू में था, गो कप इसकी हालत अब भी ख़तरे में थी, पर अब डॉक्टर पुरउम्मीद थे। लैला तो बामुश्किल आधा घंटा हॉस्पिटल रुकी और फिर घर चली गई। बकौल इसके, हॉस्पिटल की बू से मेरा दिल ख़राब होता है और पेशेंट्स को देखकर मुझे वामिटिंग होती है, किसी ने इसे रोका भी नहीं ना वो रुकी। यशल बेटा अली ठीक तो हो जाएगा ना? वो आईसीयू से निकली तो वो बोली, अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द अली ठीक हो जाएंगे आंटी, आप फिक्र न करें और कुछ देर घर हो आएँ। मैं भी अम्मी को यही कह रही हूँ, पर अम्मी मान ही नहीं रही हैं। शफक बोली, आंटी आप ही ठीक कह रही हैं, आप घर चली जाएं, हैदर है ना यहाँ। उसने हैदर को देखा जो अभी अभी घर से आया। जी अम्मी आप लोग चली जाएं, वो भी बोला तो शफक और वो चली गईं। अली का वजूद पिटियों में जकड़ा हुआ था, उसे अभी तक होश नहीं आया था। वो अली को इस तरह देखती तो उसे बेहद तकलीफ होती, वो अपनी पूरी जान लगा के भी उसे ठीक करना चाहती थी।
दुनिया में पाँव गीले किए बना समंदर तो पार किया जा सकता है, पर आंखें गीली किए बना मोहब्बत को पार नहीं किया जा सकता, भले फिर वो मोहब्बत अल्लाह हो, हो या इंसान से। वो अली से बेइंतहा करती थी। वो अक्सर सोचती कि इतनी शदीद तर मोहब्बत इसे क्यों कर हुई। काश ये मोहब्बत अली को इससे होती। क्या है ये मोहब्बत जो उसे अली से बांधे हुए है कि अली से दूर जीम अना इसके लिए मौत के बराबर है कि बेधयानी में भी उसे ही सोचे जाती है कि बारिश की पहली बूंद, सूरज की किरणें, हवाएं, चंद रातें कि जब वो दोनों बैठ के सारी रात बात किया करते थे, सब याद दिलाती थी। मोहब्बत किया हो तुम आखिर बताओ ना, किसी मस्ताने की मस्ती हो, किसी सूफी का सजदा हो, किसी जाहिद का तकवी हो, किसी भले के घुंघरू हो, किसी मुफ्ती का फतवा हो, कोई उलझन हो तुम या कोई सुलझी हुई शय हो, मोहब्बत किया हो तुम आखिर। वो सोच के रह गई। आप ही अली अब कैसा है? शहला घर आए तो लैला ने पूछा। तुम्हें फुर्सत मिल गई उसे पूछने की? मुझसे हॉस्पिटल के चक्कर नहीं लगते प्लीज़। वो चढ़ी। तो फ़ोन तो किया जा सकता है ना? फ़ोन? आप ही यहाँ सब गम की तस्वीर बे ने हैं, कौफत हो रही है मुझे यहाँ। अब फ़ोन करूँगी तो पहले तो वो अपने दुखड़े रोएंगी, फिर इसकी तबीयत बताएंगी। इससे अच्छा है ना ही करो। तुम्हें पता है उसकी तबीयत कितनी ख़राब है। आपको बड़ी फ़िक्र हो रही है उसकी। फ़क्र इसकी नहीं तुम्हारी है। अगर कल को उसे कुछ हो गया तो तुम पे क्या बीतेगी, और अगर अल्लाह ना करे उसे कोई बीमारी हो गई तो। पहली बात तो ये आपी कि मैं उन्नीसवीं दुहाई की औरत नहीं हूँ जो उसके मरने पे बैन डालेगी या सदमे से चोर होगी। दूसरी बात ये कि अगर उसे कोई और बीमारी होगी तो तब की तब सोचेंगे। तुम्हें पता है वहाँ यशल आई हुई है ना, संभाला हुआ है उसने अली को। तो क्या डॉक्टर्स का और क्या काम होता है संभालने दें उसे। वो अली के घर वालों के दिलों में अपना इमेज बनाए रखना चाहती है तो खुशी से रखे, इससे क्या होता है। अली तो बदगुमान ही है ना, इससे तो बस फिर मुझे कोई फिक्र नहीं। कहकर वो चली गई। शहला ने अपना सर पीट लिया। अली की हालत अब ख़तरे से बाहर थी, पर इसकी बैकबोन शदीद मुतासिर थी। डॉक्टर्स का कहना था कि शायद ही वो अब चल पाए, और अगर चलना शुरू भी हुआ तो इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। अली के फिर से अपने पे यरों पे खड़े होने के चांसेस हैं तो पर बहुत कम। और कुछ मसाज वगैरह बताए थे जो कि सिर्फ एक वाइफ ही कर सकती थी। सब ये सुन के बहुत गमगीन थे और परेशान भी। अब क्या करें आंटी, आप लैला और अली की शादी कर देता कि लैला इसकी सही तरीके से केयर कर सके। यशल ने ये मशवरा किस दिल से दिया था ये बस वही जानती थी। शैला, हमें लगता है अब लैला और अली की शादी कर देनी चाहिए, अली को ज़रूरत भी है, वो बोली। शैला बौखलाई। जी अम्मी, पर पहले लैला से पूछ लें। हम मम ठीक कह रही हो, इन्होंने कहा। अफअफ, लैला तो हथे से अखर जाएगी, ये सुन के इन्हें फिक्र हुई।
अली को आईसीयू से रूम में शिफ्ट कर दी है था, सब इधर ही मौजूद थे। अली के हो शीन में आने के बाद वो सिर्फ एक बार अली के सामने आई थी। इसके बाद से अली की नज़रें इसे ढूंढ रही थीं। लैला बेटा, जो डॉक्टर्स ने बताया वो तो तुम्हें पता ही होगा। अम्मी ने खुद ही बात शुरू की कि अच्छा है ये बात दोनों नून के सामने ही हो जाए। शहला ने पहलू बदला। उनकी छुट्टी इस बार बार कुछ गलत होने का सायरन दे रही थी क्योंकि लैला हद से ज़्यादा मुंह फट थी। अगर उसने गलती से कुछ गलत नहीं नहीं इन्होंने झुरझुरी ली। अम्मी ये बातें तो घर जाके भी कर सकते हैं, वो बोली। बिल्कुल, पर अभी बात करना मुनासिब रहेगा क्योंकि अभी ये दोनों ही आमने सामने हैं, दोनों की राय भी मालूम हो जाएगी, इन्होंने कहा। फिर लैला की तरफ मुतवज्जह हुई। लैला भी क्या देखो तुम दोनों की मंगनी हो गई है, शादी भी हो जाएगी, तो क्या ये सही नहीं है कि अभी तुम दोनों की शादी कर दी जाए, अली की कईर भी हो जाएगी। डॉक्टर्स ने कुछ मसाज बताए हैं जो सिर्फ एक बीवी ही कर सकती है। तुम लैला के तो सर पे लगी और तलून पे बुझी। एक मिनट, उसने उनकी बात काटी। इसका मतलब आप मुझे अपने माजूर बेटे की खिदमत के लिए लेके जा रही हैं। अल्लाह ने करे बेटा, अल्लाह ने चाहा तो वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। अलिफ वो बोली। अली उसे दिख से इसे देख कर रह गया। कब तक, कब तक ठीक होगा ये? वो अली की तरफ इशारा करके बोली। दस साल, पंद्रह साल, ये भी कम है इसके ठीक होने के लिए। मुझे मालूम है उसकी हालत और मैं जानते बूझते अपनी उम्र इसकी खिदमतें करके गंवा दूं, इसके लहजे में काट थी। लैला बस करो, खामोश हो जाओ, शहला बोली। आपको क्यों इतना दिख हो रहा है जो मुझे चुप करवा रही हैं आप? आपको तो खुद इस दिन का डर था, वो बोली तो शहला सबके सामने शर्मिंदा हो गई। आंटी आप याई यशल को बोली कि कर ले इस माजूर से शादी, बड़ा शौक है ना इसे खिदमत खल्क को, आप पहले भी उसी ने संभाला है ना, इसको तो अब भी संभाल लेगी। लैला बस, शहला इसे चुप करवाना चाहती थी पर वो तो किसी के कंट्रोल में कहाँ आने वाली थी। आप ही आपने नाहक मुझे अली में इन्वॉल्व किया, फजूल इसके चक्कर में यशल को हटाया रस्ते से, मुझे क्या पता था कि ये दिन। एकदम लैला की जबान को ब्रेक लगा। इसकी बात पे सब चौंक गए। क्या मतलब तुम्हारा लैला? हैदर इसके सर पे पहुंच गया। लैला की सांस की कुछ नहीं मैं तो बस। लैला अटकी। क्या मैं तो बस बोलो, वो गुस्से से चीखा। शक तो उसे कब से था इस पे पर आज कन्फर्म लग रहा था। वो इसने शहला को देखा जो अपनी जगह चोर सी बनी हुई थी। अली खामोश था पर इसकी दिमाग इस एक बात पे मफलूज होने लगा था। हैदर लैला बस करो, हॉस्पिटल में तमाशा नहीं करो, घर जाके बात करते हैं, उन बोले। नहीं भाई, ये ये आज यहाँ से जाएगी तो सब क्लियर करके जाएगी, वो बहुत गुस्से में था। बोलो, वो फिर चीखा तो लैला ने सब बता दिया और शहला तो जैसे ज़मीन में गड़ गईं। अम्मी आगे बढ़े और खींच के एक थप्पड़ उसे मारा। मेरे घर में नून रह लर मेरे ही बच्चों की जिंदगियों से खेल खेला तुमने, और वो भी इतना घिनौना खेल। शर्माई तुम्हें ये सब करते हुए भूल गई थी किया कि तुम भी एक लड़की हो। अम्मी बहुत गुस्से में थी और अली वो तो दिख और तकलीफ की अथाह गहराइयों में उतर चुका था। कितना गलत किया उसने यशल के साथ।
पर उसने एक शिकवा भी मुंह से नहीं निकाला। गलत लफ्ज़ तो बहुत छोटा था जो उसे हो रहा था। वो यशल से बेहद शर्मिंदा था। इसने यशल पे एतबार ना किया बल्कि इस पे अपने घर वालों को तरजीह दे दी, पर उसके घर वालों ने उसकी ही पीठ में छुरा घोंप दिया। और इस लड़की ने शिकायत तो दूर की बात, एक शिकवे भरी नज़र तक ना डाली इस पे। बहुत अंदर तक जला देती हैं वो शिकायतें जो कभी बयां नहीं होती। सब लोग घर आ गए थे, किसी ने शहला से कोई बात ना की थी। अम्मी के कहबे पे लैला उसी वक्त घर छोड़ के चली गई थी। रात को जब उम्र घर आए तो शहला जाग रही थी। वो जल्दी से उन तक आई। उम्र, उम्र मुझे मुआफ। वो बोल भी ना पोई थी कि उम्र का एक भारी हाथ इसके गाल पे पड़ा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, तुम तन्हारी शक्ल बुरी लगती है, मुझे नफरत हो रही है तुमसे। उतर गई आज तुम मेरे दिल से। उम्र एक मौका देने एक, मैं आइंदा कभी ऐसा नहीं करूँगी। वो बुरी तरह रो रही थी। आइंदा, आइंदा की नौबत छोड़ी है तुमने। उम्र प्लीज़। उसने उनका बाजू थामा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, सुना तुम कल तुम इस घर में नज़र ना आओ समझी, कहकर वो बाहर निकल गए। हमें मुआफ़ कर दो यशल बेटा, हम गुनहगार हैं तुम्हारे, अम्मी रोते हुए बोली। नहीं आंटी, आप क्यों माफ़ी मांग रही हैं, आपकी तो कोई गलती नहीं है। मेरे घर के फ़र्द ने ही तुम्हें तकलीफ़ पहुंचाई। यशल, मैं कैसे गुनहगार ना हुई, फिर मैं शर्मिंदा हूँ बहुत। आंटी आप मेरी माँ की जगह हैं और मैं माफ़ी मांगती बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। वो बोली। आंटी प्लीज़ रोए नहीं, अब तो सब ठीक हो गया है, बस अल्लाह का शुक्र अदा करें। वाओ हे बोली तो इन्होंने इसका माथा चूम लिया और उसे दुआ दी। यशल अली से नाराज़ हो तुम? इन्होंने पूछा। बिल्कुल भी नहीं आंटी, आप ऐसा ना सोचे प्लीज़। अच्छा आ जाएं आप मेरे साथ चलें, कुछ खा लें, सुबह से कुछ नहीं खाया आपने। वो इन्हें अपने साथ ले गई। अली ने कुछ दिनों में डिस्चार्ज हो जाना था हॉस्पिटल से। इसका काम ख़त्म हो गया था, वो अब वापस जाने की तैयारी करनी थी। यशल, यशल जो अली की रिपोर्ट्स चेक कर रही थी पलटी। जी आंटी आए बैठे ना, वो बोली। मैंने सुना है तुम वापस जा रही हो। जी आंटी, अली भी अब बिल्कुल ठीक है। तो यशल एक और एहसान करोगी हम पे? अरे आंटी आप हुक्म करें, एहसान किस बात का? वो मुस्कुराई। बुरा तो नहीं मानोगी? ये तो नहीं समझोगी कि मैं खुद गर्ज बन रही हूँ या अपने बेटे का सोच रही हूँ। नहीं आंटी आप कहीं। वो मुस्कुराई और उनके हाथ पे हाथ रखा। यशल अली से शादी कर लो। यशल की मुस्कुराहट समटी, वो इन्हें देखती रह गई जो इतनी आ सीन से इससे पूछ रही थी। वो शाकिर बैठी थी, वो शाकिर सी खड़ी थी। ये वो क्या कह रही थी? बोलो बेटा। इन्होंने फिर पूछा। आंटी ये आप क्या कह रही हैं? बिल्कुल ठीक कह रही हूँ बेटा, सच पूछो तो हमेशा अली की दुल्हन के रूप में मैंने तुम्हें ही देखा है और अब तो वैसे भी हालात ठीक हो गए हैं, सारी गलतफहमी भी दूर हो गई है। आंटी पर इसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले। बेटा ना मत करना, मैं तुम्हारे पास बहुत उम्मीद लेकर आई हूँ। आंटी आप ने अली से पूछा। बेटा जब सब ठीक हो ही गया है तो अली से क्या पूछना, मैं जानती हूँ वो अब मना नहीं करेगा। वो खामोश रही। बताओ बेटा, क्या मैं खामोशी को इनकार समझूं? इन्होंने पूछा। यशल अब ये कुछ ना बोली, वो अब भी ना हाँ की कश्मकश में थी।
कोई बात नहीं बेटा, जब दिल की रजामंदी ना हो तो इस रिश्ते का भी कोई फ़ायदा नहीं। वो मायूस हुए तो यशल बोली, ऐसा नहीं है आंटी, बस मैं सोच रही थी कि पता नहीं अली राज़ी भी हैं या पता नहीं मुझे हाँ भी करनी चाहिए या नहीं, पर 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 अब मैंने फैसला कर ली है, मेरे लिए अली की ज़िंदगी से बढ़ के कुछ नहीं है। मैं इसे जल्द से जल्द अपने पाँव पे खड़ा देखना चाहती हूँ। मैं तैयार हूँ आंटी, वो बोली तो वो एकदम खुश हुए और उसे गले से लगा ली। शुक्रिया बेटा, बहुत बहुत शुक्रिया मेरा मान रखने का, वो इसका माथा चूम के बोली। इसने फ़ोन करके अरसलान भाई मशल और मुस्तफ़ी को बुला लिया था। इसके दोनों बहन भाई हैरान परेशान थे, पर अरसलान भाई ने इन्हें सारी बात बता के रिलैक्स कर दी था। अली को बिल्कुल यकीन नहीं था कि अब वो फिर से कभी अपने पैरों पे खड़ा भी हो सकेगा, और सिर्फ उसी वजह से वो शादी से इनकार कर रहा था कि इस प्यारी लड़की को मिले भी तो एक अपाहिज जिसका बोझ वो सारी ज़िंदगी उठाती रहेगी। इतना कुछ किया है यशल ने इसके लिए, इतनी तकलीफ सही सिर्फ इसकी वजह से नहीं, वो इतना खुदगरज नहीं है जो जानते बूझते यशल को इस तकलीफ में डालेगा। इसने अम्मी से भी कहा कि वो ये शादी नहीं कर सकता, पर वो तो इसकी सुन ही नहीं रही थी, उसे गुस्सा भी आ रहा था। यशल किसी काम से आई तो वो बोला, यशल तुम इस शादी से इनकार कर दो। इसके लहजे में सख्ती थी। क्यों? वो एड़ी के बल घूमी। मुझे तुमसे शादी नहीं करनी, दैट्स इट। वो जितनी सख्ती से बोल सकता था उसने बोला। क्यों नहीं करनी ये मैं तुम्हें क्यों बताऊं, तुम बस जाके अम्मी को इनकार कर दो। नहीं, वो फौरा बोली। क्या मतलब तुम्हारा? वो अबरू उचक्का के बोला। मतलब सिंपल है, मैं आपसे ही शादी करूंगी। वो दो टूक बोली। वजह? वजह सिर्फ आपकी सेहत है, ज़्यादा खुश मत होना कि इसकी वजह कुछ और है। वो भी चुड़ गई। मुझे कोई खुशी है भी नहीं, और मेरी सेहत की फिक्र करने का शुक्रिया, प्लीज़ जाके इनकार करो, मुझे नहीं करनी ये शादी। वो भी चढ़ा। क्यों करूं इनकार? तुम नहीं करोगी इनकार? वो बोला। नहीं। ठीक है करो मेरी खदमतें, पर मुझसे कोई सलह की उम्मीद न रखना। वो गुस्सा हो गया। इनकार की कोई वजह? यशल बोली। लैला से मोहब्बत। यशल का दिल दिखा, पर फिर हिम्मत से बोली, तो करनी थी ना इससे शादी, इसने इनकार कर दी था मेरी हालत देख के। पर कहते है ना, मोहब्बत दरगजर करना जानती है। तुम्हारी खदमतों की वजह से अगर मैं ठीक हो गया तो अपनी लैला के पास फिर से चला जाऊंगा। वो उसे तपा भी रहा था। यशल को गहरा दिख पहुंचा तो क्या सच में इसकी मोहब्बत ख़त्म हो गई है उसके लिए? और हाँ, मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, उसने कहा। यशल ने उसको एक नज़र देखा और पलट गई। दूसरे दिन उनका निकाह हॉस्पिटल में ही सादगी से हो गया था। ये उनके निकाह के दूसरे दिन की बात है। डॉक्टर्स की तजवीज़ पे आज वो लोग अमेरिका जा रहे थे अली को लेके, क्योंकि डॉक्टर्स का कहना था वहाँ पे उनका अच्छा इलाज हो सकता है और अली जल्द सेहत याबी की तरफ लौट सकते हैं।
यशल अली को अपने घर के बजाय अली पैलेस लेके आई जो उसने खे असली के लिए बनवाया था। अली इसकी मोहब्बत पे हैरान था, इतनी शदीद मोहब्बत करती थी वो इससे। उसे अपने ऊपर फ़ख्र महसूस हुआ और यशल उसे तो समझ ही नहीं आ रहा था कि वो खुश हो या रोए। खुश वो इस बात पे थी कि इस ने कभी सोचा भी नहीं था कि इस घर में अली कभी आएगा भी। और दिख ये था कि वो अब इससे मोहब्बत का दावेदार नहीं रहा था। वो अली का बहुत ख्याल रखती थी, हालांकि वो इससे कोई बात ना करता बल्कि हर बार उसके लहजे में तलखी होती यशल का दिल कट के रह जाता। अली भी क्या करता, वो नहीं चाहता था कि वो अपनी उम्र उसकी खिदमत करने में गुजार दे। जैसे लैला का कहना था, वो भी तो लड़की थी, इसके भी तो कुछ अरमान होंगे। फिर वाओ हे क्यों कर रही थी ये? वो उसको अपने लहजे की तलखी से आजिज़ करना चाहता था ताकि वो उसे खुद छोड़ जाए, क्योंकि इतने सालों के बाद उसे पाया था उसने, अब छोड़ने हिम्मत नहीं इसमें। वो यशल को ये तो कह चुका था कि वो उसे छोड़ देगा और लैला का जिक्र भी इसने जानबूझ के ही कहा था और यशल के दिल की हालत इससे छुपी नहीं रह सकी थी। उसे दिख हुआ था उसे इस तरह बोल के पर पर अली भूल गया था कि ये मोहब्बत है जो यशल की रगों में खून की तरह दौड़ती है। वो अली के लिए अपनी जान तक देने को तैयार थी। फिर ये तकलीफ़ तो कुछ भी नहीं थी। दिन गुजरने के साथ साथ अली बहुत तेज़ी से सेहत याबी की तरफ आ रहा था। यशल बहुत खुश थी और अली हैरान कि वो तो बिल्कुल मायूस हो गया था। फिर फिर एक दिन आया जब अली ने पहली बार ज़मीन पे अपने कदम रखे और अपने पैरों पे खड़ा हुआ तो एहसास तशक्कुर से यशल की आंखें नम हो गईं। इन्हीं दिनों अम्मी फातिमा और हैदर भी वहीं आए हुए थे। वो भी उसे अपने पैरों पे खड़ा देख के बेहद खुश थे। आज पूरे छः माह बाद अली अपने पैरों पे खड़ा हुआ था। यशल खुश थी कि अली ठीक हो गया था, पर साथ साथ अंदर से दिल दिख रहा था कि अब अली उसे छोड़ देगा। आज अली की बर्थडे थी। सबने सोचा कि ना उसे सरप्राइज पार्टी दी जाए। सब सुबह से तैयारी में लग गए। शाम में अली को सरप्राइज दिया गया तो उसे खुशगवार सी हैरत हुई। सबने इसे सालगिरह की मुबारकबाद दी और गिफ्ट्स भी, पर यशल ने उसे सिर्फ मुबारकबाद दी, जिस पे अली ने शरारत से कहा, मैडम गिफ्ट कहाँ है मेरा? सिर्फ विश कर देने से काम नहीं चलेगा, सब्र करें मिल जाएगा। वो बोली, रैली आज मिल जाएगा मेरा गिफ्ट। वो शरारत से बोला, इतनी जल्दी क्या है? वो संजीदगी से बोली, हद करती हो, मुझे जल्दी नहीं होगी तो किसको होगी? फिर मुझे अपनी मोहब्बत को मनाना भी है जो पता नहीं कब से नाराज़ है। वो उसे नज़रों के हिसार में लेके बोला, पर वो तो कुछ और ही समझ रही थी। अरे भाई बाकी बातें बाद में कर लेना, पहले केक काट ले, मशल बोली। तो वो लोग केक की तरफ आ गए। दोनों ने मिल के केक काटा। केक काटने के बाद पिक्स बनवाई गई। खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। ये इसकी ज़िंदगी का सबसे यादगार दिन था। वो रूम में आई तो अली उसी का वेट कर रहा था। मेरा गिफ्ट। वो चलता हुआ इस तक आया और बोला। यशल ने बहुत शान बेनियाजी से उसे इग्नोर किया और साइड टेबल की दराज से एक लिफाफा निकाल। अलीफ अली उसे नासमझी से देख रहा था। वो लिफाफा लेके इस तक आई और उसकी तरफ वो लिफाफा बढ़ाया। ये क्या है? अली ने पूछा। आपका गिफ्ट, वो बोली। अली ने लिफाफा खोला, इसमें कुछ पेपर्स थे। उसने पेपर्स को खोला तो शाकिर रह गया।
डाइवर्स पेपर्स इसके मुंह से निकला। यशल इसके साइड से निकलने लगी कि अली ने इसका हाथ पकड़ लिया। ये क्या है? अली ने पूछा। आपकी ख्वाहिश, आप ठीक हो गए हैं अब। आपने ही कहा था ना कि आप मुझे ठीक होने का ये बात तलाक दे देंगे तो। और लैला के पास आप जा सकते हैं, वो बहुत ज़ब्त से बोली। लैला के पास तो मैं वैसे भी जा सकता हूँ, तुम्हें छोड़ने की मुझे ज़रूरत नहीं है, वैसे भी इस्लाम में चार जायज़ हैं, वो उसे तपाने को बोला। बस शादी के बाम पे सब शरीयत याद आ जाती है। फौरा उसने हाथ छड़ा और जाने लगी तो अली ने फिर से उसका हाथ थाम लिया और अपने मुकाबिल किया। हाथ छोड़ी मेरा अली, वो चुड़ गई। छोड़ने के लिए थोड़ी थामा है वो। हाथ की तरफ इशारा करके बोला जो अभी भी इसके हाथ में था। अली प्लीज़, जहां मोहब्बत ना हो वहां ये सब बातें बेकार हैं, वो रोदीने को थी। अली संजीदा हवा। यशल, इसने पुकारा। वो सोजान से उसकी तरफ मुतवज्जह हुई। मुझे मुआफ़ करोगी यशल, वो बोला तो यशल हैरान सी उसे देखने लगी। मैं जानता हूँ मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादती की है, तुमसे मोहब्बत तो की पर एतबार नहीं किया, और ये ही मेरी सबसे बड़ी गलती थी, पर तुम तब भी मुझसे मुहिब ते करती रही, एक लफ्ज़ शिकायत का नहीं कहा तुमने मुझे, क्यों यशल? वो खामोशी से उसे बोलता हुआ सुन रही थी। मैंने तुम्हें छोड़ के अपने घर वालों पे एतबार किया, मगर इन्होंने ही मुझे धोखा दिया और इस लड़की के साथ से ज़्यादती पे ज़्यादती करता रहा, जो मुझसे बेवफाई करना तो दूर ऐसा सोच भी नहीं सकती। यशल में गुनहगार हूँ, तुम्हारा हो सके तो मुआफ़ कर दो मुझे। उसने हाथ जोड़े तो यशल कांप गई और उसके हाथ फौरा थामी। नहीं नहीं आइन लिए हाथ बनते हुए बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, वो बोली। इन हाथों को थामने की ख्वाहिश बहुत की है मैंने, पर इन हाथों को बनते हुए देखने का कभी मैंने सोचा तक नहीं है। वो रो रही थी। तुमने मुझे मुआफ़ कर दी यशल? वो जैसे यकीन करना चाह रहा था। मैं नाराज़ ही कब थी आपसे अली, बस एक दिख था कि आपने मेरा एतबार नहीं किया, बस और कुछ नहीं। वो अपने बात के इख्तिताम पे रोते रोते मुस्कुराई तो अली ने उसे अपने गले से लगा ली और इसके गर्द बाजुओं का हिसार बांध दिया और इसके माथे पे बोसा दिया। अपने रिश्ते का पहला इस्तिकाक अदा किया। यशल शांत सी इसके सीने पे सर रखे इसकी धड़कन को सुन रही थी। अली, वो मध्यम सा बोली, हम मम, आप क्या लैला से? नहीं, वो उसकी बात काट के बोला, वो तो बस मैंने यूं ही कह दिया था। यशल ने सर उठाया। किया है, रखे रहो ना सर। उठाया क्यों? वो बदमज़ा हवा। पहले ये बताएं यूं ही क्यों कहाँ था? वो बोली। शल इन दिनों जो मीर ये हालत थी, मैं मायूस था अपने आप से कि कभी चल भी पाऊंगा या नहीं, और तुमसे शादी करके मैं ज़िंदगी भर तुम पे बोझ बिन के नहीं रह सकता था, और तलाक का भी बस मेरे मुंह से निकल गया था। मैं चाहता था कि तुम मुझ दो चश्मे से मायूस हो जाओ और मुझे छोड़ के चली जाओ, क्योंकि तुम्हें छोड़ने की हिम्मत मुझ में नहीं थी। वो बोला। आपको क्यों लगा कि आप मुझ पे बोझ बिन जाएंगे या मैं आपके रवैये से मायूस हो जाऊंगी? वो नरूठेपन से बोली। तो फिर ये क्या है? इसने वो कागज़ लहराया। ये तो आपकी खुशी के लिए। एक बात तुम अपने जहन में बैठा लो कि मेरी खुशी तुमसे है, समझ आई और आइंदा ये उसने कागज़ की तरफ इशारा किया, मुझे नज़र आया ना तो। वो कागज़ फाड़ते हुए बोला। आप मुझे डांट रहे हैं अली। वो नाराज़ हो गई और अपना रुख फेर लिया।
अरे डांट रहा हूँ तो क्या हवा, बाद में प्यार भी तो करूँगा ना। वो इस कंधे थम के झुक के उसके कान में बोला तो यशल सुर्ख पड़ गई। बहुत बदतमीज़ हैं आप, वो बोली और दूर हुई। जैसा भी तुम्हारा ही हूँ, वो मुस्कुराया और यशल को गले से लगा लिया। आज उसे बेहद सुकून महसूस हुआ था। आज वो मुकम्मल थे। रात चाहे जितनी लंबी क्यों ना हो ढल ही जाती है उनकी भी। वो दिन गुजर ही गए थे और एक नया और रोशन सोयरा उनका मुंतज़िर था। कुछ लम्हे ऐसे ही गुजरे कि एकदम दरवाज़ा नाक हुआ। यशल शर्माते हुए पीछे हटी। अम्मी दरवाज़ा खोल के अंदर आए। तुम लोग बिजी तो नहीं थे? मैं कहीं गल तो ये वक्त पे आ गई कमरे में। वो मुस्कुराए तो यशल जी नबी नहीं अम्मी ऐसी बात नहीं है, आप आईना बैठी। यशल ने आगे बढ़ के उनका हाथ थामा और इन्हें बेड पे बिठाया। देखो तुम लोगों की शादी हो गई है, ये सिर्फ घर के लोग गाफ ही जानते हैं। वो बोलने लगी, मैं चाहती हूँ तुम दोनों की धूमधाम से शादी हो जैसे औरों की हुई है। पर अम्मी इसकी क्या ज़रूरत है, हम वलीमा धूमधाम से कर लेंगे ना। अली बोला। ये क्या बात हुई, अरे लड़कियों के बे रय अरमान होते हैं अपनी शादी को लेकर, ये क्या तुम खाली खौली निकाह पे ही दम भर रहे हो। वो कुछ बोलने लगा तो वो बोली, बस मैंने फैसला कर ली है कि यशल और तुम्हारी शादी भी बहुत धूमधाम से की जाएगी, तब तक ये शल मेरे साथ मेरे कमरे में रहेगी। उनकी बात पे अली को शदीद सदमा पहुंचा, जबकि यशल ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। अम्मी ये गलत बात है। अरे क्या गलत है, एक माह की ही बात है सिर्फ, वो बोली तो अली का हैरत से मुंह खुल गया। अलिफ यक माह सिर्फ, वो बोला और यशल को देखा जो अपनी मुस्कुराहट कंट्रोल कर रही थी। तुम्हें बड़ी हंसी आ रही है, वा चढ़ा तो क्या रोऊं? यशल मासूमियत से बोली। इसे छोड़ो यशल, तुम चलो मेरे साथ। वो उठे तो उसे भी उठा ली। वो चुपचाप उनके साथ चलती बनी। अली पीछे से रोकता ही रह गया। ठीक एक माह बाद वो अली की दुल्हन बिन के इस घर आ गई। दोनों एक दूसरे की संगत में बहुत खुश और मुतमईन थे। अली की मोहब्बत में दिन बे हे दिन इजाफा ही होता जा रहा था। यशल को अपने आप पर बहुत रश्क आता था कि उसका शौहर उसे बे इंतहा चाहता है, तो दूसरी तरफ उसे इसके हद से ज़्यादा रोमांटिक होने पे चिढ़ होती। अली चाहता था वो हर वक्त इसके पास रहे। शहला को घर से तो निकाल दिया था, पर उम्र और शहला का बेटा अभी छोटा था और उसे माँ की और बाप दोनों की ज़रूरत थी, इसलिए उसे घर वापस ले आए। यशल को उनसे भी कोई शिकायत नहीं थी, पर वो यशल से खार खाए हत ये कोई ना कोई बहाना बना के उसे खूब सुनाती, इसलिए उन्होंने अपना घर अलहदा ले लिया। लैला का भी इन्हें पता चला था कि वो किसी लड़के के साथ भाग गई है और फिर कुछ दिनों बाद खबर आई कि इस लड़के ने लैला के साथ दो चश्मी ज़्यादती करके उसे कचरे में फेंक दिया था और वहां से इसकी लाश मिली थी। इसका सुन के अली और यशल को बहुत दुख पहुंचा। वो दिल से इसकी मगफिरत के लिए दुआगो थे। दिन गुजरते गए और रमज़ान का महीना भी आके गुजरने लगा था कि इन्हीं दिनों यशल को खुशखबरी मिली कि वो माँ बनने वाली है। वो बेअनहा खुश थी, जल्द से जल्द अली को बताना चाहती थी और इसके लिए ईद का इंतज़ार कर रही थी कि अली को ये सरप्राइज ईद पे दिया जाए। खैर ईद का दिन भी आ पहुंचा। जब यशल ने उसे इतनी बड़ी खुशी की खबर सुनाई तो अली खुशी से पागल ही हो गया था। वो इस दिन बे इंतहा खुश था। वो जितना अपने रब का शुक्र अदा करता इतना कम था। प्रेगनेंसी के दौरान अली ने इसका बेनत हाँ ध्यान रख रहा था कि इन्हीं दिनों हैदर ने बताया कि उसे जॉब की तरफ से बाहर भेजा जा रहा है मुस्तकिल तौर पे, और साथ ही मशल से शादी की ख्वाहिश भी जाहिर कर दी। यशल बहुत खुश थी क्योंकि हैदर इसकी बहन के लिए एक अच्छा लाइफ पार्टनर साबित हो सकता था और फिर दोनों ही घरानों में शादी का शोर मच गया। यशल का एक पाँव यहाँ होता तो दूसरा पाँव वहाँ। अली इसका हद से ज़्यादा ध्यान रखने लगा था क्योंकि इन्हीं दिनों इसकी डिलीवरी के दिन करीब थे। हैदर और मशल की शादी हो गई थी और अली वाले इन्हें आज एयरपोर्ट छोड़ के आए थे। अली को मीटिंग के लिए तीन दिन के लिए सिंगापुर जाना था, पर वो यशल की हालत देख के जाने से मना कर रहा था। कहनक है इसकी डिलीवरी के यही दिन थे, पर यशल की जिद पे वो चला गया। आज तीसरा दिन था उसे गए हुए। शाम तक अली ने पाकिस्तान आ जाना था। सुबह से ही यशल की तबीयत ख़राब थी, पर उसने जाहिर ना होने दिया। जब तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो अम्मी ने फ़िक्रमंदी से बोला, यशल लगता है हॉस्पिटल जाना पड़ेगा बेटा, हिम्मत करके उठो। और साथ ही फातिमा को आवाज़ दी। नहीं अम्मी, जब अली आ जाएंगे तब चली जाऊंगी, अभी तो ठीक हूँ, वो बोली। नहीं बेटा, ताखीर अच्छी बात नहीं, उठो। नहीं अम्मी, अली आ जाएं फिर, मैं ठीक हूँ, अपने कमरे में जा रही हूँ, कुछ देर आराम करूँगी, कहकर वो उठ गई। अम्मी को एकदम फिक्र लग गई, यशल सुन ही नहीं रही थी। कमरे में जाके वो लेटी तो तबीयत एकदम ही बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई कि बर्दाश्त से बाहर हो गई और फिर इसकी आंखों में एकदम अंधेरा छा गया। अम्मी अम्मी यशल ठीक तो है ना? वो पाकिस्तान पहुंचा तो एयरपोर्ट से आते हुए इस ने घर फ़ोन किया तो फातिमा ने उसे बताया वो फौरा से पेशतर हॉस्पिटल पहुंचा। पता नहीं अली डॉक्टर्स अभी तक ऑपरेशन थिएटर से नहीं आए हैं। वो खुद बहुत फ़िक्रमंद थी कि डॉक्टर रूम से निकली। अली फौरा उनके पास आया। डॉक्टर में अली, मेरी वाइफ है अंदर, कैसी हैं वो? सवालिया निशान। मुबारक हो मिस्टर अली, आप ट्विन्स बच्चों के बाबा बन गए हैं। डॉक्टर मुस्कुराए। अल्लाह तेरा शुक्र, मुबारक हो अली बेटा, अम्मी खुशी से बोली। खैर मुबारक अम्मी, आपको भी मुबारक हो, वो खुशी से बोला। डॉक्टर क्या हम मिल सकते हैं उनसे? अली बोला। मिस्टर अली उनकी हालत ठीक नहीं है, हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप लोग दुआ कीजिए। अली सुन के सन्नाटे में आ गया, वो फिर से यशल को खोने का सोच भी नहीं सकता था। डॉक्टर उनके पास बच्चे ले आए थीं जिन्हें अली ने एक नज़र देखा तक नहीं। इसका रो रवां यशल की सेहत के लिए दुआगो था। यशल अब ख़तरे से बाहर थी, उसे रूम में शिफ्ट कर दी गया था और अली इससे लग के ही बैठ गया था। शुभ कापी हंसे, अब तो बीवी का पीछा छोड़ के अपने बच्चों की खबर ले लो। अली यशल जीन पर गई। बीवी का पीछा छोड़ना इम्पॉसिबल। लाओ ज़रा मेरे बच्चे तो दिखाओ, वो फातिमा से बोला। अरे मेरे बच्चे कितने प्यारे हैं ना, सारा हुस्न इन्होंने अपने बाबा का चुरा लिया है, वो इन्हें प्यार करते हुए बोला। मेरी बेटी तो बिल्कुल प्रिंसेस लग रही है, वो बगौर इन्हें देख के comment पास कर रहा था। अरे यशल भी कम थोड़ी है, बच्ची तो बिल्कुल माँ पे गई है। अम्मी ने फौरा यशल की हमायत की। अली ने उसे देखा फिर बोला, जी नहीं, सिर्फ उन दोनों की आंखें मेरी यशल जैसी हैं, बाकी तो ये पूरी बाबा की कॉपी है। अली मुस्कुरा मुस्कुरा के उनको comment दे रहा था और यशल उसे देख देख के मुस्कुरा रही थी।
ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत हो गई थी एकदम से। सच है, Mohabbat Ek Samandar जैसी ही तो है जिसकी गहराई को नापना मुश्किल है, ये तो बहुत वसी होती है बहुत, पर कम ही लोग उसे समझ पाते हैं। शादी के आठ साल बाद अल्लाह ने अली और यशल को एक और बेटे से नवाजा था। वो दोनों जितना अपने रब का शुक्र अदा करते कम था। इनकी ज़िंदगी खुश मुतमईन और आसूदा थी। यहाँ पे ये novel अपने इख्तिताम को पहुँचता है। आप सबकी पसंदीदगी का बेहद शुक्रिया। अपनी राय का इजहार का इजहार करना मत भूलिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग ये तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, comment करें, शेयर करें।